Hello students, तो आज हम Vector Algebra से कुछ Problems Solve करेंगे तो ज्यादातर Questions इनमें से Single Option Correct Type है Multiple Answer होंगे तो मैं आपको बता दूँगा Vector Algebra ये एक बहुत Important Topic है पूरी Physics में हम इसे Use करते हैं Frequently Use करते हैं Vector Algebra के Questions की आपको जरूर Practice करनी चाहिए आप Physics में आगे बढ़ें उसके पहले जो Basic Mathematics होती है उसमें ये Vector Algebra पढ़ाया जाता है तो इसकी प्राक्टिस आपको बहुत अच्छे से होनी चाहिए आप नीट का एक्जैम दे रहे हूँ जही में का या एडवांस का और स्टॉपिक का हम पढ़ रहे हैं Physics के Point of View से ये पहला Question If Vector A is 4i minus 3j and b equals to 6i plus 8j then magnitude and direction of a plus b will be तो साथ साथ में हम थेरी भी करते हुए चलेंगे This is Question में आपको दो Vectors दिये हुए हैं a और b तो जैसे आप इस Vector को देखते हैं तो समझ में आना चाहिए कि ये Two Dimensional Vector है यदि मैं आपसे पूछता हूँ कि ये किस Plane में है तो ये Unit Vectors बता रहे हैं I और J बता रहे हैं कि ये XY Plane में है ठीक है ये वाला Vector भी XY Plane में ही है और हमको चाहिए इन दोनों Vectors का Addition मतलब Composition तो Vector Composition हम किस तरह कर सकते हैं तो उसके लिए बहुत सारे Rules आपने पढ़े हुए है Stangle Rule है Parallelogram Law Polygon Law उसके अलावा Vector by Resolution भी आपने पढ़ा हुआ है पर जब Vector इस तरह से Result किया हुआ होता है क्योंकि ये 4i क्या है ये है Vector A का X Direction का Component और ये Minus 3J ये Vector A का Y Direction का Component है तो Component में इस तरह से Break किये हुए Vectors जब होते हैं और यदि आपसे उनका Addition पूछा है तो ज्यादा कुछ आपको करना नहीं है सीधे आप क्या करेंगे Vector A प्लस Vector B यदि पूछा हुआ है तो बस Values रख देंगे तो A कितना है वो है 4i Minus 3J Plus 6i Plus 8J तो फिर से मैं आपसे कह रहा हूँ कि यह questions मैं answers के लिए नहीं बल्कि वो आपकी जो theory है वो और concrete होगी यदि आप साथ साथ में इस तरह सोचते हुए काम करेंगे यहाँ A और B दो Vectors दिये थे हम कुछ आई यह था A प्लस B हमने इस तरह उसे रख दिया अब क्या यह दो Vectors एड नहीं हो जाएंगे 4i भी एक Vector है और 6i भी एक Vector है और दोनों सेम Direction के Vectors है तो they are added like Scalers यह property है Parallelogram law में हमने पढ़ा हुआ है तो i वालों को अलग से हमने लिख लिया वो कितना हुआ 10i और फिर यह माइनस 3 प्लस 8 यह दोनों Y Direction के हैं यह Positive Y में है यह Negative Y में है तो यह कैसे Vectors हो जाएंगे अंटी Parallel तो magnitude कितना होगा वो जो Resultant आएगा उसका 8-3 याने 5J प्लस 5J तो इस लिए आई आई वालों को अलग कर लिया हमने JJ वालों को अलग कर लिया और यह जो कुछ आया यह है Vector A प्लस B अब यह एक Vector था यह एक Vector था जब इनका Composition किया Addition किया तो जो हमें मिला वो भी एक Vector है और उस Vector का ही हमको Magnitude पूछा हुआ है और Direction पूछी हुई है तो यह है Vector A प्लस B इसका Magnitude चाहिए तो क्या करेंगे मैं आपको याद दिलाता हूँ क्या करना होता है हमको I और J के Coefficient के Squares करने होते हैं और उन्हें Add करना होता और फिर उसका Square Root ले लेते हैं मतलब यहां आएगा 10 Square Plus 5 Square तो कितना हुआ यह हुआ 125 इसका मतलब यह हुआ 5 Root 5 तो यह आगया A Plus B का Magnitude याने Answer B Correct हो गया क्योंकि सर्फ इसमें ही Magnitude 5 Root 5 है अब यह जो लिखा हुआ 10 Inverse Half यह क्या है यह है A Plus B Vector की Direction तो उसके लिए क्या करना होगा हमको तो हम इसको Draw कर लेते हैं इस Vector को यह है मानलो X-Axis यह है Y-Axis तो यह Vector 10 I Plus 5 J तो यह है मानलो 10 और यह है 5 तो यह 10 10 I Plus 5 J Vector यह होगा Tangle Rule से आप कह सकते हैं यह कितना होगा यह होगा 10 I यह कितना होगा 5 J तो यह Resultant हो गया याने यह है A Plus B Vector O P Vector इसकी हमको Direction बतानी है तो या तो हम यह Angle बता देंगे जो इसने X-Axis से बनाया या फिर यह Angle बता देंगे जो इसने Y-Axis से बनाया हुआ है तो यह हम Tangent ले लें इस Angle का क्योंकि हमको यह पता है यह पता है यह कितना है फाइव यह है 10 तो टैन आलफा कितना होगा टैन आलफा हो जाएगा 5 बाइटेन मतलब हाफ तो यह इसकी Direction हो गई रिजल्टेंट की Direction आपने रिजल्टेंट फाइंड आउट किया है तो यह था वेक्टर A यह था वेक्टर B ऐसा यदि आपसे पूछा हो तो बस क्या करेंगे आई वालों को अलग आड़ कर लेंगे जे वालों को अलग तो आपको यह मिलेगा रिजल्टेंट वेक्टर इसका मैगनिट्यूट चाहिए तो आई और जे के कोईफिशेंट के स्क्वेर्स का अडिशन और फिर उसका रूट तो यह मिल जाएगा मैगनिट्यूड और डिरेक्शन आप यह एंगल बता सकते हैं या यह एंगल बता सकते हैं यह एंगल जब हमें निकालना था तो हमने उसका टैंजेंट ले लिया क्योंकि हमको यह मतलब perpendicular और base पता था तो 10 alpha is half and so alpha is 10 inverse half and so option B is correct अगला question क्या बोल रहे है vector A दिया हुआ है यह किस plane में है XY plane में यह दूसरा vector दिया हुआ है vector B यह भी एक vector दिया हुआ है यह है कहाँ पर तो यह है YZ plane में और यह है XZ plane में हमको इसकी value बतानी है तो ऐसा भी question आने पर बस आपको करना क्या है vector A और फिर 2 times vector B vector multiplied by a scalar gives vector तो यह है B vector का twice और फिर यह 3C vector तो बस values ही substitute करनी है A is 2i plus j फिर minus 2 times B किने कितना हो जाएगा 6J plus 2K इस minus की वज़े से प्लस हो जाएगा और फिर 3 times C करना है मतलब कितना होगा 18 I cap minus 6K यह होगा resultant vector इस vector की बात हो रही है अब बस आई आई वालों को अलग जे जे वालों को अलग हमको जोड देना है composition कर रहा है actually हम 2I vector plus 18I vector gives 20I vector I cap तो इसमें से 20I cap वाले दो options हैं तो J भी हम कर लेते हैं यह क्या हुआ? यह है J और minus 6J मतलब minus 5J ठीक है? minus 5J और यह है के minus 4K तो option B correct हो रहा है तो इस समय भी पिछले सवाल में भी last जो problem थी इसमें भी जब ऐसे vectors दिये हो A और B यह पूछा हो तो फिर parallelogram law, triangle rule, polygon rule यह सब नहीं करना है हमको सीधे इन vectors को यहां substitute करके II वालों को अलग, JJ वालों को अलग, KK वालों को अलग इस तरह solve कर लेना है फिर magnitude क्या होगा तो जैसे इसका magnitude आप से पूछ लें यह एक vector मिला है हमको इसका नाम हम रख देते हैं X vector तो यह जो vector मिला है इसका इदी आप से magnitude पूछ लेंगे तो क्या होगा magnitude I, J और KK कोईफिशन्स की squaring करेंगे, उनको add करके उसका square root ले लेंगे तो magnitude मिलेगा और यह three dimensional vector मिला है आपको तो इसकी direction के लिए हम देते है direction cosines आपने सुना होगा cos alpha cos beta cos gamma जिनके squares का addition one होता है तो फिर direction cosines हमको बताने होते हैं वो आगया भी next problems में कहीं ना कहीं आएगा हम next question करते हैं क्या बोल रहे हैं following sets of three forces act on a body whose resultant cannot be zero sets दिये हुए हमको three three forces के हमको बताना इन में से kin forces का kin three forces का resultant zero नहीं हो सकता किस तरह solve करेंगे property पर based है मान लो दो vectors है P और Q तो इन vectors से मिलने वाला जो resultant होगा वो maximum कब होगा तो जब theta zero होगा मतलब जब vectors parallel होते हैं तब resultant होता है maximum magnitude में और वो कितना होता है P plus Q कि आप जानते हैं और जब इनके बीच angle 180 degree होगा तब resultant होगा minimum और वो होगा positive difference of P and Q ये एक property है मतलब P और Q से मिलने वाले resultant जो होंगे उनकी range कितनी होगी तो उसकी range हो सकती है P minus Q या positive difference of P and Q से लेकर P plus Q तक for example जैसे ये set ले हम मालो दो forces हैं 10 Newton के तो इनसे मिलने वाला जो maximum resultant होगा वो कितना होगा वो होगा 20 कब होगा जब वेक्टर होंगे पैरलल और इनी दोनों से minimum कितना मिलेगा 0 जब वो होंगे एंटी पैरलल तो 10 और 10 Newton से हमको जो range मिलेगी resultants की वो कुछ भी होगी from 0 to 20 depending upon the angle between the vectors जब वो पैरलल होंगे angle 0 होगा maximum resultant these two are added और जब वेंटी पैरलल होंगे तो equal opposite होकर वो cancel होगे 0 मिला इसका मतलब 0 पर वो maximum और जैसे जैसे angle बढ़ेगा resultant कम होता जाएगा और 180 होने पर angle के वो 0 हो जाएगा तो दो vectors का addition ना केवल उनके magnitudes पर बलकि उनके बीच के angle पर भी depend करता है तो ये range मिली अब इन में से इस set की में बात कर रहा हूँ इन में से ये दो हमने ले लिए इनको तो add किया और ये तीनों मिलकर कप cancel होंगे मतलब resultant कब 0 आएगा जब कि नहीं भी दो का resultant जैसे दो vectors हैं इनका resultant तीसरे से कैसा हो जाए equal and opposite ये है मान लो P vector ये है Q vector ये दो vectors और मान लो इसका resultant ये है और यदि P और Q का resultant इस S से कैसा हो गया equal opposite ये तीनों cancel out हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या हुआ है दो 10 के हमने लिए हुए range ये मिली 0 से 20 क्या ये 10 आ रहा है इसमें range में येस आ रहा है इसका मतलब कभी न कभी ऐसा होगा जब 2-10 Newton के vectors का resultant इसके बराबर हो जाएगा आप जानते हो ऐसा कब होगा 120 degree का जब angle होगा ये 2-10 Newton के जब 120 degree पर inclined होगे resultant 10 होगा at an angle of 60 from either of them और वो इसे cancel कर देगा मतलब ये वाला जो track दिया हुआ है तिकडी है ये तो possible है ऐसी possibilities में ढूंडेंगे इस वाले B में range कितनी होगी यदि ये 2 मैं लेता हूँ तो minimum 0 और maximum कितना होगा 20 ये 20 कभी न कभी cancel हो जाएगा मतलब this is also possible पर हमसे पूछा हुआ है cannot be 0 अब इसमें आते हैं 10 और 20 minimum कितना होगा 10 maximum कितना होगा वो होगा 30 और 10 और 30 के बीच कहीं न कहीं 23 आ जाएगा तो C is also possible तो इसका मतलब answer जो है वो D है मतलब ये तीनों मिलकर 10, 20 और 40 ये तीनों मिलकर कभी 0 नहीं हो सकते ऐसा क्यों जैसे हम ये दो ले ले तो range क्या आ जाएगी 10 से 30 तो ये 40 आउट आफ range हो जाएगा यदि मानलों आप ये दोनों ले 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 20 और 40 तो minimum कितना होगा 20 और maximum कितना होगा 60 तो ये 10 बाहर हो जाएगा जब आपने 10 20 लिया range ये थी तो 40 बाहर हो गया जब आपने 20 40 लिया तो 20 60 हो गई range 10 बाहर हो गया ठीक है इसी तरह से आप क्या ले सकते है 10 और 40 10 और 40 लेंगे तो minimum कितना होगा 30 और maximum कितना होगा 50 तो ये 20 उससे बाहर हो जाएगा मतलब कोई भी दो लेने पर तीसरा वाला बहार हो रहा है इसका मतलब यही possible answer है इस तरह से हमको check लगाना पड़ेगा तो इसमें भी ये property use हो रही है तो अगला question देखते है क्या बोल रहा है 5 equal forces of 10 newton each are applied at one point and all are lying in one plane if the angles between them are equal the resultant force will be इसका answer ही आपको याद होगा इसका answer है zero क्यों zero क्योंकि ये पांच जो forces हैं ये मिलकर बनाते हैं closed polygon closed polygon इस तरह से closed polygon ये form करने वाले हैं ये पांचो vectors मिलकर और वो होगा pentagon regular pentagon इस तरह से ये closed polygon बनाएंगे तो इसमें कोई भी closing side नहीं है क्योंकि triangle rule हो या या polygon rule मैंने आपसे बताया हुआ है कि closing side in opposite order इस तरह से याद रख सकते हैं closing side in closing side in opposite order gives gives resultant closing side जो opposite order में होती है वही बतलाती है हमको resultant for example ऐसा कोई triangle है मान लो जिसमें ये दो vectors है A और B suppose A और B और तीसरा है मान लो ये C तो क्लियरली आप देख रहे हैं कि ये दो sides तो represent कर रही है vectors A और B को ये तीसरी जो साइड है opposite order में वही बतला रही होती है resultant मतलब C vector equals to A vector प्लस B vector है याने किसी भी polygon में जो closing side होती है opposite order में वही बताती है resultant पर यहां ये five जो vectors हैं दस newton के वह इस तरह से arrange होंगे कि ये सब एक closed polygon बना लेंगे और इसलिए हमें closing side नहीं मिलेगी और वह नहीं मिलेगी इसलिए resultant होगा zero तो इस तरह इसका option हो जाएगा option A पर इसको यह दि solve करें इसको आप ध्यान से सुनना इस तरह का question आने पर आप answer तो tick कर देंगे पर आपको उसका जवाब भी अच्छे से पता होना चाहिए तो पांच vectors हैं हर एक कितने का है दस Newton का और उनके बीच के angles equal हैं तो पहले तो यह पता करें हम कि angle यदि equal है इसका मतलब क्या है कि regular polygon बनेगा जब आप उनको इस तरह से arrange करेंगे तो किसी भी regular polygon में कोई regular polygon है in e-sided अचल करें एन साइडिें ई सौम ऑफ है संम जाठ में इंटीरियर कितना होता है पहले तो यहीं अपने दिंद्राग में आना चाहिए सम आफ इंटीरियर आंगर सी फोर्मलंए आपको इसमें कितने triangles form होंगे तो अपने आप आपको समझ में आ जाएगा कि तीन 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 triangles बनेंगे और angle sum property से किसी triangle के तीनों angles का sum कितना होता है 180 तो 180 इंटू 3 याने 540 होगा interior angles मतलब इन angles का sum इन angles का sum कितना हो जाएगा तो हो जाएगा 180 इंटू 3 याने 540 तो इसको generalize करें तो अपन यूँ सोचें कि pentagon था तब तीन बन रहे थे triangles यदि मानलो octagon होगा आठ sided figure होगा तो कितने triangles form होंगे दो कम six याने जितनी sides होती हैं उसमें से दो subtract करो और 180 का उसमें multiply कर दो तो हमको मिल जाएगा sum of interior angles यह formula बन गया तो measure of one angle कितना होगा एक angle कितने का होगा measure of one angle पर कौन सा one interior angle वन इंटीरियर एंगल वो कैसे निकालोगे तो बस इसे एंसे क्या कर देना है डिवाइट कर देना है एंसे इसको डिवाइट कर देंगे क्योंकि यह total है जितनी साइड्स होती है उतने ही angles बनते हैं और सभी angles equal value के होते हैं तो यह जदी sum of interior angles है तो इसको डिवाइट कर देंगे एंसे तो हमको मिलेगा measure of one interior angle याने n-2 times 180 upon n तो यह एक angle का sum हो गया तो एक exterior angle कितना होगा exterior का पहले मतलब समझ लेते हैं जैसे यह interior angle है जो इन दो साइड्स के भी से included है इसको यह आगे बढ़ा दें इस वाली side को आगे बढ़ा दें तो इधर जो angle बनेगा यहां हम लगाएंगे क्या यहां आपको मालूम है यह 180 degree होगा पूरा एक लाइन पर बनने वाला अंगल उसमें से यह interior है यह exterior है है ना अंगल सम प्रॉपर्टी लगा दी यहां पर तो यह exterior angle है जो red से दिखाया हुआ है तो exterior angle कितना होगा तो measure of यह सब बात हो रही है किसी regular polygon में यह regular polygon के interior angles का सम यह एक interior angle और अब मैं बता रहा हूँ आपको measure of one one measure of one exterior angle exterior angle के लिए क्या करोगे तो साफ तोर पर आपको 180 में से subtract करना पड़ेगा इसे यह जो आया हुआ है इसको 180 में से subtract करना है तो 180 ले लोग कॉमन 180 कॉमन 180 माइनस दिसमच करना था तो क्या करें अब 180 में से सब्ट्रेक्ट करना है 180 मेंने कॉमन कर लिया है तो क्या बचेगा वन माइनस वन माइनस वन ऐसा होगा ना माइनस वन एक्स्टीरियर एंगल निकल रहा है 180 में से subtract कर रहे है 180 कॉमन तो अंदर बचेगा वन फिर इसको मैंने सम आफ एक्स्टीरियर एंगल होता है 360 और एक एक्स्टीरियर एंगल होता है 360 अपॉन एन यह प्रापर्टी आपको पहले से भी पता होगी ही अब अपने सवाल पर आते हैं तो फिर हमारी इस प्राब्लम में जैसे आप इसको पढ़ेंगे इक्वल फोर्सेस इक्वल फोर्सेस है और एंगल्स बिट्वीन देम और इक्वल इक्वल एंगल्स पर वह इंक्लाइन है मतलब आंगल बिट्वीन वेक्टर्स इक्वल हैं तो औभियस्ली एक रेगूलर पॉलिगान बनेगा क्या होगा वह five-sided मतलब क्या होगा वह pentagon regular pentagon exterior angles का sum कितना होता है अभी हमने समझा 360 और number of sights कितनी है five यैने एक angle कितना होगा यह क्या है exterior angle का sum और यही होगा angle between the vectors श्का मतलब वह 10 newton के forces के सरह से अरेंज्ड है मैं आपको यहां ड्रॉ करके दिखाता हूं यह पहला फोर्स दस न्यूटन का और यह अगला पॉलिगॉन बनेगा तब इंटीरियर अंगल तो 108 डिग्री होगा पर इन वेक्टर के बीच कितना होगा अंगल तो वह गाएक्स्टीरियर अंगल मतलब 72 डिग्री मतलब पहला वेक्टर 10 न्यूटन का दूसरे पर किस तरह इंक्लाइंड है 72 डिग्री पर यह अंगल इतने पर इंक्लाइंड है तो वह भी 108 पर होगा पर यह यह वाला अंगल यह 72 हो जाएगा इस तरह से वह फॉर्म कर लेंगे एक रेगुलर पॉलीगॉन रेगुलर पॉलीगॉन बन जाएगा जिसमें यह हर अंगल कितने का होगा 108 का और हर एक एक्स्टीरियर अंगल कितना होगा वह होगा 72 का अब पॉलीगॉन रूल के हिसाब से देखें तो यह पहला वेक्टर यह दूसरा वेक्टर यह तीसरा यह चौथा और यह पांचवा यह पांचों मिलकर एक क्लोज्ड पॉलीगॉन फॉर्म कर रहे हैं याने हमको क्या नहीं मिल रही है क्लोजिंग और इसलिए resultant हो जाएगा 0 अब इससे घबरा रहे नहीं है सब discussion से exam में जब आएगा question तो फिर आपको याद आजाना चाहिए कि यह तो property है भाई कितना हो जाएगा resultant वो हो जाएगा 0 तो इसका answer है फाकला question करते है क्या बोल रहे है how many minimum number of coplanar vectors having different magnitudes यहां ध्यान देंगे different magnitudes can be added to give 0 resultant अब मान लो ऐसा नहीं होता different magnitudes नहीं होते suppose equal magnitudes के कम से कम कितने vectors का resultant 0 हो सकता है तो आप बोल सकते थे कि 2 क्यों क्या आप जानते है equal opposite vectors यह cancel हो जाते हैं जैसे यह है f vector और यह दूसरा vector है f dash vector इनका resultant कितना होगा 0 equal है opposite है पर यहां बोल रहे हैं different magnitudes के कितने vectors जो coplanar हो और उनका number हो minimum और resultant हमको मिले 0 तो answer होगा इसका 3 किस तरह कि यदि 2 का resultant तीसरे के equal और opposite हो जाता है इस तरह का होगा vector diagram यदि इन दो vectors का यह है मानलो P यह है Q और P और Q का resultant यह नहीं है यह तीसरा vector यार P और Q का resultant मतलब यह यह याने P vector plus Q vector यदि यह vector और यह vector कैसा हो जाए equal opposite हो जाए तो resultant मिलेगा 0 तो कम से कम 3 होने चाहिए जो coplanar है और different magnitudes के हैं तो इस तरह की problem आपको Newton's laws of motion में मिलेगी इस पूरे topic पर जितने questions हम कर रहे हैं यह पूरी physics में अलग-अलग जगे appear होंगे सब properties आपको बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए अगला question करेंगे क्या बोल रहे हैं 100 coplanar forces each equal to 10 Newton act on a body each force makes angle pi by 50 with the preceding force what is the resultant of the forces तो यह बिलकुल वैसे ही सवाल हुआ जैसा अभी हमने किया था अपकी बार क्या बोल रहे हैं कि 100 coplanar forces हैं अग्टर हर एक का magnitude कितना है 10 Newton और हर वेक्टर अपने पहले वाले वेक्टर के साथ पाई बाई 50 का एंगल फॉर्म कर रहा है मतलब यह है मानलो पहला वेक्टर दस न्यूटन का और जो अगला वाला है यहां बना लेता हूं में उसको यह अगला वाला वेक्टर मतलब हर वे वेक्टर के साथ कितना एंगल फॉर्म कर रहा है पाई बाई 50 तो क्या यह पाई बाई 50 है नहीं एंगल बीट्वीन वेक्टर कब निकाला जाता है जब वो टेल टू टेल हों मतलब आपको आगे इसे डिस्प्लेस करके सोचना है यह एंगल एक्शली पाई बाई 50 के बराब पर और फिर क्या होता है अग्ला जो है वो इस सब्सक्राइब के साथ पॉए 50 फॉर्म करता है मतलब यह एंगल यह एंगल पाई बाई 50 और कितने है टोटल टोटल कितने है 100 तो pi by 50 into 100 करने से यदी 2 pi आ गया मतलब यह क्या आ गया sum of exterior angles और sum of exterior angles होता है 360 किसी regular polygon के लिए 360 आना यह बता रहा है कि इन सब का resultant कितना होगा 0 argumentum फिर से वो ही लगाएंगे कि यह सब मिलकर बना रहे हैं closed polygon no closing side is there no closing side in opposite order is there all these 100 coplanar forces form a closed polygon and so their resultant would be 0 एक question पहले aims में पूछा जा चुका है अगला question करेंगे इन सब properties को आपको याद रखना है क्या बोल रहा है अभी यह a vector बराबर 2i plus 3j इसको बहुत अच्छे से आप जानते हो यह जो 2i है यह है component किसका a का किस direction में x की direction में और यह है component a का y की direction में हमको बताना है angle between a and y axis तो इसको plot कर लेंगे vector a को यह x axis हो गई यह y axis हो गई तो यह हो गया हमारा vector यह है वो vector a और यह ऐसा vector है जिसका x direction का component वो कितना है 2i और y direction का component है 3j यह किसी scale पर नहीं बना रहा हूं मैं सर्फ आपको समझाने के लिए यह अब इसको justify करेंगी यह resultant है कैसे तो इसको आप खसका लें इदर 3j को यह भी 3j है तो आप देख रहें 2i plus 3j equals to a तो a is resultant 2i and 3j are components यह result parts या projections एकी बात है हमको angle बताना angle between a and y axis यहां गड़बड हो सकती है ध्यान से आप यदि नहीं देखेंगे तो आप यह angle बता देंगे ऐसा नहीं करें यह angle हमसे पूछा गया है y axis और उस vector के बीच का angle यह find out करना है तो यहां एक triangle बना लो इस triangle में बात कर लो तो tan cost sign सबकी बात हुई हम tan निकाल कर देखते है tan alpha बराबर कितना होगा इस angle के लिए perpendicular मतलब 2 यह 2 हो जाएगा और यह हो जाएगा 3 perpendicular upon base तो alpha equals 2 हो गया tan inverse tan inverse 2 by 3 tan inverse 2 by 3 तो अच्छे से देख लेना कि क्या पूछा हुआ है पड़े यह आप इसका sign या cost निकालेंगी तो इसकी जरूवत पड़ेगी और यह कितना होगा तो साफ तोर पर यह कितना है 2 यह 3 तो 9 प्लस 4 root 13 हो जाएगा यह तो वो तो दिखनी रहा था है यहाँ पर तो answer हो गया 10 inverse 2 by 3 तो option B is correct अगला question करेंगे the vector projection of a vector 3i plus 4k on y axis is तो दिखने में बहुत आसान question है पर एक बहुत important property इससे निकल कर आती है जैसे मैं आप से पूछता हूँ कि यह एक vector है सपोज यह है कोई vector और यदि मैं आप से पूछता हूँ कि इसका इधर component कितना होगा तो आप यह angle मालूम करेंगे और बता देंगे कि इसका component इधर होगा f cos alpha और इधर कितना होगा इसका component इस वाले से perpendicular वो हो जाएगा f sin alpha थोड़ी सी trigonometric लगाना पड़ती है और कुछ नहीं यह f cos theta यह f sin theta अब मानलो मैं आपसे पूछता हूँ कि यह एक vector है suppose this is a vector a vector और इसका इधर component find out करो तो साफ तोर पर आप देख रहे होगी यह horizontal vector है यह x direction का vector है और हम vertical में उसका component पूछ रहे हैं यह property बहुत काम आती है तो क्या करोगे आप तो आपने जैसे इससे ऐसा याद रखाओ कि इधर angle बनता है उधर cosine component होता है ऐसे याद रख सकते हैं तो इधर कितना angle form हुआ है 90 तो h का इधर component sorry a का इधर component क्या होगा a cos 90 और cos 90 तो होता है 0 इसका मतलब a का vertical में कोई component नहीं होगा क्योंकि वो खुद horizontal है अब मान लो ऐसा कोई vector है suppose यह जी vector और इसका इधर component आप से पूछें तो angle बना कितना है 90 इधर आप लिखोगे g cos 90 और cos 90 होता है 0 यानि इसका इधर component नहीं होगा यानि किसी भी vector का अपने से perpendicular direction में component नहीं होता यह बहुत important property है आगे projectile motion में इसको हम use करेंगे तो यहां क्या बोला जा रहा है आप से यहां आप से कह रहे हैं यहां आप से बोला है कि एक vector है 3i plus 4k तो यह i और k से समझ में आ रहा होगा कि यह vector किस plane में है इसका कोई component नहीं होगा तो theoretically आप बोल सकते हैं कि इसका answer है 0 मतलब इस vector का y axis की direction में component नहीं होगा क्योंकि वो खुद vector किसमें है x z plane में है तो y component उसका 0 हो जाएगा बहुत important question है अगला question a force of 5 newton act on a particle along a direction making an angle 60 degree with vertical its vertical component will be एक 5 newton का force है यह छोटे-छोटे questions हैं पर बड़े important अच्छे questions हैं और इसी तरह हम practice करेंगे आपका वेटर अलजेब्र, आपकी calculus, आपकी coordinate geometry यह सब बहुत अच्छी होनी चाहिए तो 5 newton का एक force है और वो vertical direction से 60 degree का angle बना रहा है हमको बताना इसका vertical component, मतलब इसका इधर component चाहिए, तो जिधर angle बनता है, उधर cosine ले लेना चाहिए, नहीं माने 5 cos 60 cos 60 is half, यह नहीं हो गया 2.5, answer D is correct, असान question है अगला question करेंगे the unit vector parallel to the resultant of a vector b vector is क्या चाहिए आपको एक ऐसा vector unit vector चाहिए, किस direction का a और b के resultant की direction का unit vector, तो पहले तो resultant find करें, और resultant जब आ जाएगा, फिर unit vector आएगा, मैं आपको unit vector के बारे में बताता हूँ, जैसे कोई vector a vector है, उसकी direction का यदि unit vector चाहिए, तो उस vector में उस vector के modulus से divide कर देंगे, किस vector divided by its modulus gives unit vector in its direction, ऐसा याद रखो, अब a और b का resultant कैसे आएगा, तो यह 4i और यह minus i, तो कितना मिलेगा, 3i, यह मैं resultant लिख रहा हूँ, resultant का मतलब vector a plus vector b, और इसकी direction का हम को चाहिए, unit vector, तो 3i यह हो जाएगा, फिर यह 3j plus 3j, यानि 6j, 6j, सावधानी से इनको जोडना, मुझसे गलती हो सकती है, आप गलती मत करना, तो 6k, फिर जोड रहे हैं, तो minus 8 के है वो, तो plus की minus, minus, minus 2k, यह मिला वो vector, और इसका modulus निकालते हैं, क्योंकि vector में इसके modulus से divide करना है, आपको, कैसे आएगा वो, तो i, j और k के coefficients के squares, उनका addition और उसका square root, मतलब 9 और 36 और 4, ऐसा आएगा, 36 और 4, 40, यह हुए 49, मतलब 49, उसका square root 7, बस यह आगया आपके पास में modulus, और इसे 7 से divide कर देना है, तो 3i plus 6j minus 2k upon 7, याने option a correct हो गया, तो यह unit vector की definition याद रखना चाहिए, vector divided by its modulus gives unit vector in its direction, अगला सवाल करेंगे, the vector that must be added to the vector, यह and यह, so that the resultant vector is a unit vector along y axis, आपको मालूम होगा, x, y और z direction के जो unit vectors होते हैं, वो होते हैं, i, j और k, x direction का unit vector, i cap, y direction का j cap और z direction का k cap, तो y direction में unit vector क्या होगा, वो होगा j, तो हमसे पूछ रहा है कि इस vector में और इस vector में कौन सा vector add कर दें, कि जो result आए वो क्या हो, unit vector along y axis, तो पहले देने जोड लें, i, और 3i मिलकर यह हुआ, 4i, फिर minus 3j plus 6j, मतलब 3j, फिर 2k minus 7k, मतलब minus 5k, और इसमें मान लो हमने add किया है, मान लो हमने add किया है, यह vector, x i plus y j plus z k, इसे add किया, तो हमको मिला क्या, तो हमको मिला y direction का unit vector, y direction का unit vector मतलब j cap, हमको बताना है कि वो vector कौन है, मतलब x, y, z find out करना है आपको, तो अब इसमें इसे और इसे अलग जोड़ें, क्योंकि यह दोनों आई वाले हैं, यहने 4 plus x, और फिर compare करें, तो उस तरफ तो आई, है ही नहीं, तो उसका coefficient 0, इसका मतलब x जो है, वो आया minus 4, minus 4, तो minus 4 वाला एक ही answer है, यही correct होगा, देखते हैं, तो यह हुआ, आब यह j, तो 3 plus y equals to, उदर y का coefficient 1 है, इसका मतलब y कितना हुआ, y हुआ, minus 2, तो minus 2 j, यह भी correct है, अब z की बात करोगे, तो minus 5, k का coefficient, और उदर है कितना, z equals to 0, this means z is 5, यहने हमारे coefficients 0 सही आए, और फिर आप यहां substitution करोगे, इसमें, तो यह answer मिल जाएगा, तो सवाल को ठीक से पढ़ना चाहिए, आगे बढ़ें, क्या बोल रहा है, if for two vectors, a and b, sum a plus b is perpendicular to difference, a minus b, the ratio of their magnitudes is, दो vectors हैं a और b, और क्या बोला है, a plus b, मतलब इन दो vectors का addition या composition, वो difference से perpendicular है, तो आगे तक याद रखोगी, जब कभी perpendicular वाली बात होना, तो dot product के बारे में सोचना चाहिए हमको, जब भी कभी perpendicular की बात होगी, क्योंकि आप जानते हैं, दो vectors है थी perpendicular हैं, तो उनका dot product 0 होता है, और dot product 0 हो तो vectors perpendicular होते हैं, या dot product perpendicularity का check है, तो यहाँ ऐसा कहा है, उन्होंने, vector a, a plus b, याने a और b का addition, और इनका difference, वो कैसा है, वो है perpendicular, याने इन दो यह वेक्टर का dot product 0 होगा, यह तो आपको पता ही होगा ना, कि यह भी एक vector है, vector a plus vector b, यह दोनों same kinds के होने चाहिए, और इनका जो addition होगा, वो भी एक vector होगा, और इनका जो difference होगा, वो भी एक vector होगा, और यह vector और यह vector आपस में perpendicular है, मतलब dot product 0 है, अब शुरू करें multiplication, a dot a, इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं, self dot product, और यह होता है, a square के बराबर, जानते हैं आप, क्योंकि a dot b होता है, हम क्या लिखते, a dot b is a b cos theta, a b cos theta, और यदि हम ले रहे हैं, self dot product, self dot product, तो क्या होगा, इसका magnitude, इंटू, दूसरे का magnitude, दोनों के बीच angle का cosine, angle कितना होगा, 0, cos 0 is 1, तो a square बन जाएगा, तो a dot a किया, तो a square बन गया, उसके उपर vector sign लगाने की ज़रूवत नहीं है, अब इसका इसमें dot करेंगे, यानि क्या आएगा, plus b dot a, b dot a, फिर इसका इसमें करेंगे, तो minus a dot b, और फिर b dot b करेंगे, तो वो b square आएगा, equals 0, अब इन दोनों को cancel कर सकते हैं, आपको मालूम होगा कि dot product, commutative law को obey करता है, a dot b is equal to b dot a, कोई फर्क नहीं पढ़ता, पर याद रखोगी, a cross b is not equal to b cross a, उसमें direction अलग हो जाएगा, cross product commutative law को obey नहीं करता, यह करता है, तो इसको cancel कर दिया, तो क्या होगा, अब इसमें मैंने गड़बड किये, यहाँ पर यह minus था, यह plus था था, यह minus आएगा, ठीक है, तो a square equals to b square, and so a is equal to b, a equals to b, तो ratio कितना हो गया है, ratio is 1, उनके magnitude का ratio 1 हो जाएगा, तो बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको अच्छे से करना चाहिए, और जितने problems हैं सब, previous year में कहीं पूछे हुए questions है, what is the angle between p and the resultant of p plus q and p minus q, angle between p and resultant of p plus q and p minus q, दिखने में difficult question है, पर है आसान, इसका और इसका resultant यह दी कोई पूछ रहा है, तो क्या करोगे आप, बस add कर दोगे दोनों का और क्या, p plus q plus p minus q, यह इनका क्या है, resultant, तो इसमें q cancel out होकर, यह आगया 2p vector, 2p vector, मानलो यह है वो 2p vector, 2p vector, 2p vector का मतलब क्या होता है, ऐसा vector जिसका magnitude p का 2 times, और direction same as of p, उसे कहते हैं 2p vector, this is multiplication of a scalar with a vector, vector multiplied by a scalar gives vector, यह है 2p vector, तो हम से पूछ क्या रहा है, what is the angle between p and the resultant of p plus q and p minus q, तो यह resultant आया है, किस का, p plus q और p minus q का, और इसका angle p के साथ बतलाना है, तो यह होगा p, यह p है, तभी तो यह 2p है, इसका twice, magnitude में double, तो यह है p vector, यह है 2p, इनके बीच angle कितना है, 0 and so option a is correct, अगला question, क्या बोल रहा है, body is addressed under the action of three forces, two of which are, f1 vector equals to 4i, f2 is 6j, the third force is, तो हमने बात की थी, अभी इन दोनों forces का, यदि addition, उस तीसरे के, equal हो और opposite हो, तो resultant 0 हो जाएगा, तो इन दोनों का पहला addition करें, तो यह हुआ, कितना, 4i plus 6j, तो f1 plus f2, f1 plus f2, plus f3 कर लेते हैं, वो तीसरा वाला, resultant है 0, resultant 0 है, तो बस यहां substitution करना है, f1 is 4i, f2 is 6j, plus f3 equals to 0, इसमें से f3 निकाल लेना, physical meaning उसका वो है, जो मैं कह रहा था आपसे, कि इन दो का addition, यदि इसके equal opposite है, तो समझ जाओ कि, resultant 0 है, तो f3 निकल आएगा, minus 4i, 4i minus 6j, minus 4i minus 6j, and so option, d is correct, और वापस यदि, इसको यहां रख दे, f3 को यहां, तो addition कितना आ जाएगा, 0, यहने resultant 4, 0, resultant 4, 0, मतलब equilibrium होता है, आगे question आएगा अभी, अब यहां क्या बोल रहा है, if modulus a vector, minus b vector is, a is equal to b, the angle between a and b is, दो vectors का यह क्या difference, और यह क्या है, यह दोनो vectors के, magnitude हैं, जो भी vectors हम, add या subtract कर रहे हैं, a और b के magnitude, हमको बताना, angle between a and b, तो यह एक property है, उसको opposite करके, यहां पर पूछा हुआ है, ठीक है, वो property पहले मैं आपको याद दिलाओ, मैं आपसे अक्सर कहता हूँ, कि ऐसे याद रखो, उसे, p, p, 120, p, p, 120, p, 60, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है, कि दो equal magnitude के, vectors 120 पर inclined हो, तब उनका resultant, किसी एक के बराबर होता है, और 60 डिगरी पर inclined होता है, कहने का मतलब यह है, कि यह एक vector है, यह एक vector है, सपोज यह 120 डिगरी पर inclined है, और दोनों का magnitude बराबर है, यह है p vector, यह भी है p vector, इक्वल magnitude के दो vectors, 120 पर inclined हो, तो उनका resultant, किसी एक vector के magnitude के, बराबर होता है, इसको ऐसे याद रख सकते हैं, अब यहां difference की बात हो रही है, तो difference मतलब क्या होगा, इसी में बात करें, इसी figure में, यह मैं अलग बना के भी उसे दिखा देता हूँ, आपको यह है मान लो A vector, यह है A vector, और यह है B vector, आप कर सकते हैं, पर property से ही उसको बतलाया जा सकता है, चाहें तो, तो यह दोनो 120 पर inclined हो, और दोनों का magnitude बराबर हो, A vector और B vector modulus, same magnitude बराबर 120 पर inclined, तो यह resultant कितना होगा, resultant किसी एक के, बराबर हो जाएगा, ठीक है, और कितने पर inclined होगा, 60 degree पर, यह तो आप जानते हैं, अब मान लो मुझे करना है, A vector minus B vector, तो A vector को as it is रखेंगे, B vector को हमें, ऐसे बना देना पड़ेगा, यह क्या होगा, minus B vector, ठीक है, तो क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, P plus Q, P minus, A plus B, A minus B होँगे, resultant की values, बस, अब क्या हो जाएगा, अब angle उनके बीच का कितना हो जाएगा, angle हो जाएगा, 60, यह हो जाएगा, 60 degree, अराम से उसको देख सकते हैं आप, यह कितना है, total angle, यह 120, तो बचा हुआ, यह 60 हो जाएगा, और यह कितना होगा, जो आप कह रहे हैं, A minus B, इसका magnitude कितना होगा, तो यह होगा, A और B के बराबर, actually मुझा आपको यह बताना है, कि subtraction में, वो angle, 180 minus theta हो जाता है, तो यह याद रखें, दूसरा, maximum P plus Q, P minus Q था addition में, subtraction में भी वो, P plus Q, P minus Q ही रहता, इसके उपर आप थोड़ा विचार करना, आपको answer मिल जाएगा, important सवाल है, property है, ऐसे यह दी कभी हो, तो सीधे, आप 60 degrees को, answer कर देना, जब subtraction हो, addition यह दी बोल रहा होगा, पांसार हो जाएगा, फिर 120, addition के समय वो 120, subtraction के समय वो 180 minus theta, that is 60 degree, आपके बढ़ते हैं, अब क्या बोल रहा है, A, B, C, यह तीनों मिल कर, क्या कोई triangle form करते हैं, तो पहले आप इसमें, parallelism check करना, कहीं ऐसा तो नहीं कि, यह parallel होगा, इन में से कोई दो, हाना, यह mass में भी आती है, problem इसी तरह है की, दूसरा फिर यह check करना, यह parallel नहीं मिलें, मैं अभी बताऊंगा, आपको condition क्या होती है, parallelism की, cross products आती है वो, तो parallel तो यह नहीं है, तीनों, और आप यह चेक लगाएंगे, तो आप देखेंगे, A और C, यह दोनों perpendicular है, कैसे पता लग रहा है, इनका dot product 0 है, कैसे, 3 into 2, 6, फिर यह कितना होगा, minus 2, के के coefficients, minus 4, साफत तोर पर, dot product 0 होगया, मतलब यह perpendicular to C, देख तो parallel नहीं है, इसलिए triangle form होगा, और उसमें से 2 sides आपस में, 2 sides जो, vectors A और C से represent हो रही है, वो आपस में perpendicular है, मतलब this is a, right angled triangle, इसका answer है C, अगला question, a truck traveling due north, at 20 meter per second, turns west, and travels at the same speed, the change in its velocity will be, जिस standard result है, standard result है, यह आपको मिलेगा, circular motion में, जब आप circular motion पढ़ रहोंगे, कौन सी circular motion, uniform circular motion, इसके साथ अभी हम directions भी attach कर देते हैं, तो यह है वो truck, जो कितने से जा रहा है, वो जा रहा है 20 meter per second से, कहां जा रहा है, तो वो जा रहा है, due north, due north, और फिर क्या हुआ, वो turn हो गया, 90 degree का turn लिया उसने, और west में जाने लगा, कितने से, कितने से जाने लगा, with same speed, यहनि 20 meter per second से ही, ऐसा question, वहाँ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, इसको हम पहले, algebraic form में कर लेते हैं, उसका answer निकाल लेते हैं, वैसे तो मैं class में भी कई हों बार करवा चुका हूँ यह, यह है मान लो V1 vector, यह है V2 vector, ठीक है, एक truck है, जो 20 meter per second से north में जा रहा था, और फिर उसने turn लिया, left turn, कहां जाने लगा, west में, कितने से 20 meter per second से, यानि speed तो वही रही, पर velocity change हो गई, तो change in velocity का मतलब है, final velocity, minus initial velocity, V2 vector minus V1 vector, यह V2 vector है, तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है, V2 plus minus V1, ठीक है, V2 as it is, और V1 को पल्टा कर, इसमें जोड़ देना है, V2 में, ठीक है, आपको और भी तरीका आता होगा, पर यह तरीका safe है, V2 as it is, बना दो, यह बना दिया मैंने V2, इसका magnitude कितना है, magnitude तो 20 है, और V1 यह है, तो उसको इस तरह बना दो, यह हो गया, माइनस V1, और फिर इन दोनों को आड करना है, तो आड करने के लिए, पैरलेलोग्राम कम्प्लीट किया, यह डाइगोनल ही देगा, हमको, रिजल्टेंट मतलब ही, चेंज अन वेलासिटी, अब पैरलेलोग्राम लागा देना है, बस, वैनेश हो गई, और इन दोनों के मैगनिट्यूद्स तो सेम है, इसका मैगनिट्यूड 20, इसका भी मैगनिट्यूद 20, ठीक है, तो दोनों को V लिगने, तो 2V स्क्वेर, याने V रूट 2, V रूट 2, 90 डिग्री का एंगल टर्ण करता है वो, देखो, आप नॉर्थ में जा रहा था, और 90 डिग्री टर्ण होकर, वेस्ट में जाने लगा, तो आंसर यह होगा, V रूट 2, इसको जनरलाइज कर दें, तो ऐसा बोला जाता है, 2V साइन, थीटा वाइट 2, रादर आपको यह रटना चाहिए, यह रटलो, डालो आप यहाँ थीटा 90, तो यह होगा, साइन 45, बन बाई रूट 2, उपर नीचे रूट 2 का मल्टिप्लाइ करोगे, तो यह आंसर आ जाएगा, आएगा ना, 2V साइन 45, यहने ऐसा, और उपर नीचे रूट 2 का मल्टिप्लाइ किया, तो यह रूट 2 कैंसल, यहने V रूट 2, अब 180 डिग्री का टर्न लेते हैं, 180 डाल देना, तो साइन 90, वन होकर, चेंज इन विलासिटी का मैगनिटिव 2V हो जाएगा, तो इसको रटलो, 2V sin theta by 2, जब क्या हो रही हो, uniform circular motion, मैं आपको uniform circular motion नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ, vectors की importance, कि कितना अच्छे से हम को यह आना चाहिए, chapter, आगे बहुत आराम हो जाएगा, इससे, vector subtraction, vector addition, dot product, cross product, resolution, सब की दरुवत पढ़ती है, physics को समझने के लिए, तो यह हुआ, आप direction की बात कर लेते हैं, इस particular इस सवाल के लिए, यह direction कौन सी थी, यह थी north, और यह क्या थी west, और यह था south, और यह direction थी east, ठीक है, उस diagram में देख रहे हैं आप, और यह आई यह change in velocity की direction, और यह angle कितना होगा, तब आप भूल जाएं, vector, vector, यह 45 है, 45 degree है, क्यों है, क्योंकि यह और यह, length तो बराबर है कि नहीं, यह vector जिस length का है, V2 उसी length का, यह दोनों 20 है, यह वी 20, यह भी 20, यह परपेंडिकुलर 20, बेस 20, यह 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 10, अलफा इस 1, अलफा इस 45 degree, यह यह angle, change in velocity, west से 45 है, और यह direction फिर, क्या कहलाती है, southwest, southwest कहलाती है, मतलब change in velocity, 20 root 2 meter per second होगी, direction होगी उसकी, southwest, यह vector subtraction का, एक example है, इसको अच्छे से करना चाहिए, यह question बार-बार पूछा जाता है, अगला question करेंगे, क्या आप बोल रहे हैं, two forces F1, and F2, act on a single point, the angle between F1 and F2 is nearly, जब भी angle वे angle पूछें आपसे, तो cross product ध्यान आना चाहिए, आप जानते हैं, a.b, a.b is a.b cos theta, यह बहुत पूछा जाता है, even wealth में भी, आपको इसकी जरुवत पड़ेगी, कई जगहों पर, work power energy वाले chapter में, पूछा जा सकता है, next year flux वाला problem होता है, उसमें पूछा जा सकता है, तो कहीं भी इसकी जरुवत आपको पड़ सकती है, तो यह definition है, dot product की इसमें से cos theta इदी निकालें, तो cos theta क्या होगा, cos theta होगा, a dot b upon a b, a dot b upon a b, यह याद आ जाना चाहिए, dot product का दूसरा फायदा है, पहला क्या है, इससे perpendicularity चेक कर सकते हैं, दूसरा, इससे angle निकाल सकते हैं, वो angle सीधे नहीं आएगा, उसका cosine आएगा, फिर angle आजाएगा, इसके अलावा हम projection find कर सकते हैं, उसके problems आगे आएगे, तो a dot b upon a b, a dot b, इसे देखो, इसे देखो, i के coefficients का multiplication, कितना हुआ इदर से, 50, फिर j, j के coefficients का multiplication, मतलब minus 50, minus plus पे ध्यान देना है, फिर यह minus 20, और minus 15, यह plus 300 हो जाएगा, ऐसा आएगा, और divided by, अब क्या करना होगा हमें, अब हमें, F1, F2 दोनों के, magnitude यहां, डिवाइट करने पड़ेंगे, तो इधर क्या आएगा, square root, 5 square, 25, 5 square is 25, 10 square is 100, यह 400 हो गया, और फिर square root, 100 प्लस 25, प्लस 225, यह बहुत दरावना से लग रहा, यह 500 पच्चिस आया, और वो कितना हो जाएगा, शाड़े 300, और उपर यह कैंसल होकर, 300 upon, 300 upon, यहां कितना आएगा, 525, इसका square root, factors करके, और फिर कर लेना आप इसको, 225, 200, 300, 350, और इसके solving के बाद में, यह 1 by 2 के असपास आ जाएगा, ठीक है, तो आपका answer हो जाएगा, ए, बाकी काम आपको करना है, अगला question करेंगे, क्या बोल रहा है, body moves, due east, with velocity, 20 km per hour, and then, due north with velocity, 15 km per hour, the resultant velocity, इसले question में, change in velocity की बात हुई थी, यहां बात हो रही, resultant velocity, resultant मतलब addition, तो दो velocities हैं, तो पहले directions ले लेते हैं, तो पहला vector कहां पर है, पहला vector है, 20 km per hour, magnitude में, direction है east, तो यह है east, यह है north, ऐसा मान लेते हैं, और इधर दिखाते हैं, वो vector, यह हो गया, वो पहला vector, कितने का है, 20 km per hour का, कितने हैं, due east, और उसके बाद, then due north, with velocity 15 km per hour, तो इधर यह उसे draw कर लिया जाए, यह पहला vector, और यह दूसरा vector, कितना हैं, 15 km per hour, actually हमको, यह इसको यह यह वी वन बोल दें, इसको यह वी टू बोलने हैं, तो हमको चाहिए यह, V vector equals to V1 plus V2, और addition करने के, बहुत सारे तरीक हैं, उनमें से पहला है, triangle rule, जब दो vectors add करने हूँ, वह ही मैंने यहां किया है, पहले vector के tip पर, अगले vector की tail रख दी, इस तरह arrange किया, और जो दो free ends हैं, उनको join किया, और opposite direction में arrow लगा दिया, यही मुझे मिला इनका resultant V, यही हमें चाहिए था, अब यह तो vector diagram हो गया, अब बाकी vector vector की बात खटम, अब सीधे geometry लगाओ, Pythagoras serum, हमें चाहिए सिर्फ magnitude, units भी change करने की जरूवत नहीं है, कितना होगा, तो फिकरी मत करो, अब तो Pythagoras theorem लगा, 20 square प्लस 15 square, यानि यह होगा, रूट 625 यानि वो आगया, 25 और अब लिग दो, किलोमीटर पर आर, किलोमीटर पर आर, direction पूछा ही नहीं है, उसने, 25 किलोमीटर पर आर is, is the magnitude, direction पूछी होती, तो आप यह एंगल निकालते, यह एंगल निकालते, तो टैन अलफा निकाल लेते, इसका टैन अलफा कितना होता, 15 by 20 यानि 3 by 4, तब आप लिखते, अलफा इस 10 inverse 3 by 4, कहां से, कहां से निकाला यह एंगल आपने, इस्ट से, इस्ट से 10 inverse 3 by 4 पर, यह होगी resultant velocity, तो ध्यान से देख लेना चाहिए, resultant है या change in velocity, अब क्या बोल रहा है, अब परसन गोज 10 किलोमेटर नॉर्थ, और 20 किलोमेटर इस्ट, अब परसन गोज 10 किलोमेटर नॉर्थ, यह 10 किलोमेटर गया नॉर्थ में, जब दी कॉपी में काम करें, तो इधर नॉर्थ होता है, और दाएं हाथ पर east होता है, तो यह हुआ 10 किलोमेटर नॉर्थ, और फिर 20 किलोमेटर इस्ट, तो यह था उसका starting point, और यह था उसका end point, जहां वो पहुंचा, बताना क्या है, आपना क्या है, What is the displacement, displacement मतलब क्या होता है, displacement मतलब हमेशा होता है, joint initial position with final position, and mark arrow from initial to final, यह displacement है, यह length हम को बतानी है, यह angle 90 है, क्योंकि यह north था, यह east था, तो पाफ़र गोर से निकल आएगा, आराम से, कितना होगा यह अंडर रूट 10 स्क्वेर प्लस 20 स्क्वेर मतलब कितना हुआ यह 500 का रूट 500 रूट 500 तो 100 का रूट तो 10 हो गया और रूट 5 और अब आगे तक के लिए रूट 5 को याद रखना 2.23 इसकी बड़ी जरूवत पड़ती है सभी बच्चों से यह कहना है कि रूट 5, रूट 7, रूट 3, रूट 2 याद होते हैं फिर रूट 6 तो जुगाड से आ जाता है, रूट 8 आ जाता है, रूट 9 आ जाता है, रूट 5, रूट 7 और रूट 10 इनकी वेल्यूज हो सके तो याद रखना चाहिए उससे आसानी हो जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं, आंसर आगया 22.3 किलोमेटर, तो यह हो सके तो याद रहे आपको, रूट 5 इस 2.23, तो बाकी ऐलिमनेट हो रहे हैं, आराम से यह इसका आंसर है, तो यहाँ तो वैसे बहुत ज़रूवत नहीं पड़ी, इसकी रूट 5 की पर कुछ क्व अर्टिकल मूव सुम पुजिशन 3I plus 2J minus 6K to this. एक्शली यह है इनिशेल पुजिशन वेक्टर और यह है फाइनल पुजिशन वेक्टर. इनिशेल फाइनल पुजिशन वेक्टर दिये हुए हैं, तो युनिफॉर्म फोर्स दीए हुए हैं, पिउस्टिप्लेसमेंट इन मी इनिशल पोजीशन वेक्टर यहां से निकल आएगा वह इसमें से इसे सब्ट्राक्ट करना है तो फॉर्टीन आई माइनस फ्री आई गिव्स एलेवन आई फिर थर्टीन जे माइनस टू जे ऑल्सो गिव्स एलेवन जे प्लेस नाइन के माइनस माइनस सिक्स नौर छे होता है पंद्रा याने फिफ्टीन के यह आ जाएगा यह आ गया क्या डिस्प्लेस्मेंट वेक्टर फिर आप वर्क पाई एनर्जी में पढ़ेंगे कि वर्क डैन इस फोर्स वेक्टर डॉट्ट दिस्प्लेस्मेंट वेक्टर मतलब आपको इस वेक्टर और इस वेक्टर का ले लेना डॉट्ट प्ड़क और और कोईerapeut dough प्रड़क्त में इसमें IJ每 कोईफिशेंट आई का कोईफिशेंट 4 इसमें आई का कोईफिशेंट 11 तो चाहे आप 11 इंटू 4 करो या 4 इंटू 11 कोई फरक नहीं पड़ेगा तो 11 इंटू 4 यह हो गया सॉरी 11 आएगा यहां 11 आएगा 11 तो 44 और 45 और 10 55 और 45 मिलकर कितना हो गया 100 अब यूनिट्स पर ध्यान दें तो यहां पर मीटर के अच्छा लिखा हुआ है है displacement मीटर में है और फोर्स निउटन में है तो यह आंसर जो आएगा वो आएगा जूल में हलाकि यहां पर सभी आंसर जूल में थे पर कई बार ऐसा हो सकता 100 joule 100 arg लिखा होगा तो फिर 100 joule हमारा answer होगा तो Newton में है force displacement meter में है work done होगा joule में और work done का यह formula हमें याद रखना चाहिए कि work done is not force into displacement but force vector dot displacement vector and displacement vector in 3D is final position vector minus initial position vector यह याद रखना चाहिए आगे पड़े क्या बोल रहा है इस वेक्टर 2i plus 3j plus 8 के इस पर्पेंडीकुलर तो दे वेक्टर 10 दे वेल्य आलफा इस अन्हें कहा था आप से पर्पेंडीकुलर सुनके dot product याद आना चाहिए यदि यह दोनों वेक्टर पर्पेंडीकुलर है इसका मतलब इनका dot product जीरो है तो टू इंटू 4 एट फिर 3 इंटू माइनस 4 माइनस 12 फिर 8 अलफा इक्वल्स टू जीरो हमें अलफा चाहिए है तो यह कितना होगा पर यह आंसर गलत है बच्चे इसको जनरली हाफ ही मान कर चलते हैं और मुझसे बहस भी करते हैं पर यहां पर जिसने भी एक्वेस्टिन फ्रेम किया है आप यहां आइगा इदर देखो आई जै और के और इधर आडर देखो कि आप तो यह पहले जै लिका फिर आई लिखा हुआ है इस लिए गलती होती है हमारी है क्या होती है इसके कोफिशंट और पहले जो लिखा है उसका कोफिशंट हम multiply गर के 8 बोलते हैं जबकि अब क्या होगा यह आई है यह आई है तो आएगा minus 8 ठीक है और यह यह का कोफिशंट 3 और इधर यह का कोफिशंट 4 तो यहां आएगा प्लस 12 ठीक है और फिर यहां आएगा 8 अलफा तो आंसर पर क्या फरक पड़ेगा, तो आंसर पर यह फरक पड़ेगा, कि यह हो जाएगा प्लस फोर उधर जाकर यह माइनस फोर और इसलिए अलफा कितना हो जाएगा माइनस हाफ एंड नॉट हाफ तो यह आंसर गलत है और यह आंसर सही है तो इस question से हमको यह सीखना है कि हमेशा इन ओर को देख लेना चाहिए आँख खोल कर कि पहले आई जे फिर के लिखा हुआ है यह यह और चेंज कर दिया है तो आंसर इस माइनस हाफ एंड नॉट हाफ अगला question the angle between two vectors फिर से वही हो गया angle जब भी निकालना है तो cos theta is equal to क्या लिख लेंगे a.b upon a.b इसको solve कर लेंगे a.b upon a.b अब solve करें a.b तो यहां आएका coefficient minus 2 यहां पर 1 याने minus 2 फिर इदर 3 और इदर 2 याने plus 6 फिर इदर 1 और इदर minus 4 तो अब कुछ करने की जरूरत नहीं क्योंकि numerator 0 हो गया यहां पर कुछ भी हो कोई फरक नहीं पड़ता इसको मैंने the vectors i plus j and j plus k is i plus j plus j plus k नहीं एंगल निकालना इनके बीच का तो क्या करें एंगल के लिए फिर से वही करें cos theta बराबर क्या निकालें a dot b इदर i उदर ही नहीं तो 0 होगा coefficient का product फिर इदर j1 है उदर j1 है याने 1 आ गया इदर k नहीं है उदर k है तो वो भी 0 हो गया और denominator में आए तो इसका क्या चाहिए हमें magnitude याने square root 1 plus 1 याने root 2 वो भी root 2 यानि यह हो गया 1 by 2 तो cos theta is half theta is 60 and so option c is correct अगला question the vector फिर से वैसे ही question है फिर से वैसे ही question है p vector दिया है q vector दिया है और बोलाए कि वो perpendicular है हमको बताना है positive value of a तो बस इनके coefficients का multiplication याने पहले आया a square उसके बाद में फिर क्या आएगा minus 2a और फिर minus 3 ऐसे ही हुआ ना इसका इसमे multiplication a square फिर minus 2a फिर minus 3 equals to 0 तो quadratic बन रही है quadratic बन रही है तो a बराबर कितना होगा minus b plus minus b square मतलब 4 minus 4ac 4ac minus 3 है तो यह ऐसा हो गया plus upon twice a चारती है बारा और चार सोला सोला का square root 4 तो 2 plus minus 4 upon 2 हमसे पूछा हुआ है positive value तो negative को ignore कर देंगे तो 6 by 2 is 3 and so option a is correct अगला question करेंगे क्या बोला हुआ है particle moves in xy plane under the action of force f such that the value of its linear momentum p at any time t is px equals to 2 cos t and py is equals to 2 sin t the angle theta between f and p at a given time t will be तो डरेने इस question से इसमें थोड़ी सी calculus लगेगी वो मैं आपको बता रहा हूँ इसको पहले आप सोचेंगी यह है क्या तो यह linear momentum जो एक vector है और यह linear momentum along x और यह linear momentum along y और आपने lower classes में भी पढ़ा होगा और अभी आगे आप newton's laws of motion में पढ़ेंगे यह newton का second law rate of change of linear momentum is impressed force तो fx यह जी निकालना आपको x direction का force तो d dt किसका करना पड़ेगा momentum का कितना है momentum two cos t two cos t तो two constant है बाहर आगया और d dt cos t d dt cos t is minus sin t तो यह minus और यह हो गया sin t यहां लिख देता हूं minus two sin t क्या आगया तो यह आगया fx x direction का है यह force तो इसके साथ i cap लगा दो ठीक है i cap लगा दिया हाला कि वह negative x में है क्योंकि minus sin आ रहा है अब fy चाहिए तो क्या करेंगे fy चाहिए तो d dt किसका करेंगे linear momentum along y which is two sin t two sin t two बाहर और यह हो जाएगा cos t और यह क्योंकि y direction का है तो इसमें लगा दिया j cap याने total force कितना है fx vector plus fy y मतलब यह सब कुछ लिखना है minus two sin t into i cap plus two cos t into j cap यह सब आप पढ़ेंगे आगे पर जब आप vector को solve कर रहे होते हैं vector के chapter को इस तरह के questions आकर परेशान करते हैं उससे बिल्कुल डरना नहीं है आपको लड़ना इससे तो यह हो गया f और p कितना है vector p तो एक्स कंपोनेंट है two cos t उसके साथ i लगा देते हैं यह t है और y component two sin t उसके साथ में लगा देते हैं जे इस तरह f और p दोनों है और आपको चाहिए angle between f and p तो वही काम करेंगे जो अभी हम करते आ रहे हैं cos theta बराबर क्या होगा f dot p upon magnitude of f magnitude of p यहने इन दो vectors काम को dot product लेना है तो ii के coefficients का product ii के coefficients का product मतलब कितना हो जाएगा माइनस फूर फिर क्या आएगा साइंटी कॉस्टी साइंटी कॉस्टी ऐसा आएगा और इन दोनों का भी multiplication एन फोर प्लस फोर साइंटी कॉस्टी अब डिनामिनेटर साल्फ करने ही ज़रुवत नहीं है क्यों जरुवत नहीं है क्योंकि numerator में यह और यह cancel हो गए, यानि सब कुछ मिल कर कितना आ गया है, 0, तो cos theta is 0, and therefore theta is 90 degree, theta is 90 degree, and so option C is correct, क्या बुला हुआ है, the three vectors, A vector, B vector, C vector, satisfy the relation, A dot B is 0, and A dot C is 0, the vector A is parallel to, यह dot और cross product दोनों को मिला कर यह question पूछा हुआ है, इसका क्या मतलब है, यदि A dot B 0 है, इसका मतलब vector A और B आपस में perpendicular है, एक बात, दूसरी बात A dot C भी 0 है, इसका मतलब vector A, C से भी perpendicular है, मतलब यह तीनों vectors आपस में perpendicular हैं, जैसे कि I, J और K unit vectors होते हैं, आपस में perpendicular, इनको किस तरह draw कर सकते हैं, ऐसे draw करते हैं, दिखाता हूं में A vector, तो A और B आपस में कैसे हैं, perpendicular, जैसे कि X axis पर हो, यह Y axis के along हो, और यह हो गया C vector, ऐसा है situation, अब हमसे पूछा क्या है, हमसे पूछा है, vector A किसके parallel है, यह वाला vector, इनमें से किसके parallel है, क्या वो B के parallel है, नहीं, वो तो perpendicular है, C से नहीं, याने यह दो options हो नहीं सकते हैं, elimination से यह दो हटा दिये, फिर बचता है B dot C, और B dot C क्यों नहीं होगा, क्योंकि इसमें कोई direction ही नहीं होती है, dot product में direction नहीं होता, तो यह भी नहीं आना, answer तो यह ही सही है, इससे answer निकाल लिया, या फिर यूं सोचेंगे B और C का जो cross product होगा, वो किस direction में होगा, उसके लिए लगाएंगे right hand screw rule, आपको सोचना पड़ेगा, B पर हतेली रखेंगे, यह है B vector, B पर हतेली रखेंगे दाएं हाथ की, और C की तरफ लेकर आएंगे इस तरह से, तो C आएगा इस direction में, तो I, J, K से भी आप कर सकते हो, यह होगा direction B cross C का, साफ तोर पर वो A के parallel है, तो option D correct हो गया, तो अगला question, a force F vector equals 3I cap plus C, J cap plus 2K cap, acting on a particle causes a displacement, minus 4I plus 2J minus 3K in its own direction, if work done is 6 J, then the value of C will be, work done दे रखा है, force और displacement दे रखेंगे, हमको बताना value of C, समको याद आना चाहिए कि work done होता है, force dot displacement, यहने F dot S, यह displacement को S बोला हुआ है, तो बस क्या करना है, इसमें I का coefficient है 3, यहाँ minus 4, यहाँ minus 12, फिर यह C, यह 2 याने 2C, तीसरा, यहाँ से आएगा minus 6, यह क्या आया work done और यह दे रखा है में 6 J, 12 और 6 होते हैं 18, इस तरफ आकर 18 और 6, 24 हो जाएंगे, is equals to 2C, and so C is 12, तो यह option A correct हो गया, आसान question है, अगला question, force दे रखा है, किसी particle पर act कर रहा है, और यह force उस particle को original position से, इस point तक displace कर देता है, हमको बताना work done, तो उसकी जो original position है, उसको origin मान लिया है, और इसलिए उसका position vector क्या होगा, null vector, zero i plus zero j, और यह हो जाएगी final position, और final minus initial position vector करेंगे, तो यह ही आ जाएगा, यह force हो गया, work done निकालना है हमको, मीटर में है displacement, force है newton में, answer joule में आएगा, तो फिर से वही formula लगाना है, w is equal to f dot s, force dot s, 5 into 2 is 10, और फिर minus 3, तो कितना आ गया यह, plus 7 joule, and so option b is correct, तो एक answer minus 7 joule भी है, work by energy वाले chapter में आपको समझ में आएगा, significance of plus and minus sign with the work done, तो यह दोनों answers एक नहीं है, next question, the area of parallelogram represented by the vectors a and b is, area of parallelogram, mensuration में, शायद आपने पढ़ा होगा, कि area of parallelogram, नहीं पता, तो आब आगे तक याद रखेंगे, area of parallelogram होता है, base into height, base into height, तो यदि यह side है a, यह side है b, और यह angle है theta, तो इस parallelogram की height कौन सी होगी, तो यह होगी height, और इसको क्या लिख सकते है, a sin theta, यानि area of parallelogram हो जाएगा, a, b, sin theta इस particular figure में, यदि यह theta मालूम है, और यह sides a और b हो, तो यह होता है area of parallelogram, अब यहाँ पर यह question क्यों आया हुआ है, क्योंकि cross product का यह one of the applications है, cross product से हम parallelogram का area find out कर सकते हैं, वो किस तरह है, तो मान लो यह है parallelogram, और parallelogram की दो adjacent sides इन दो vector से represent हो रही है, मान लो यह है a vector और यह है b vector, यह parallelogram है, यह दो adjacent sides और इनके बीश angle है, मान लो theta, तो यदि हम a cross b find करें और उसका magnitude ले ले ले, तो कितना होगा, तो obviously वो होगा a b sin theta, सिर्फ modulus या magnitude, अब इस triangle में, triangle नहीं बनाया, मैंने अभी बनाता हूँ, यह normal drop करें, इस triangle में यह कितना होगा, magnitude में यह होगा a sin theta, a sin theta और यह इस parallelogram की height बनेगी और यह जो length है, मतलब vector b का magnitude वो बनेगा base, तो साफत और पर a sin theta is height, b is base, याने b into a sin theta gives area of parallelogram, in other words, magnitude of a cross b, modulus of a cross b will give area of parallelogram, तो फिर क्या करें हैं, हम पहले निकालते हैं a cross b, यह निकाल नाम को आता है, ऐसा एक determinant बनाते हैं, पहली row में क्या लिखते हैं, पहली row में लिखते हैं i, j और k, और फिर यह second row में क्या लिखते हैं, पहले vector के coefficient का, पहले vector के coefficients i और j और k के, अब यहाँ पर a cross b, पहले आया हुआ है, तो a के coefficients लिखेंगे 2, 3 और 0, यह हो जाएगा, और अब b के, 1, 4 और 0, 1, 4 and 0, और अब कैसे solve करते हैं, पहले लिखेंगे i cap, और फिर यह column यह row छोड़ देंगे, इसका इसमे product करेंगे तो जीरो हो गया, फिर j लेते हैं, इसे छोड़ा, इसे छोड़ा, इसका इसमें multiplication, 0, यह भी 0, यह भी 0 हो गया, फिर k लेते हैं, k लेंगे, तो इसका इसमें, यहने 8, फिर इसका इसमें multiply, यहां बीच में minus sign, यहने finally, क्या आया 5 k cap, यह आया a cross b, और इसका हमें चाहिए सिर्फ magnitude, तो वो कितना हो गया, वो हो गया, 5, यहने 5 units will be the answer, अब इसमें k cap क्या बता रहा है, k क्या बता रहा है, कि area vector quantity है, अब तक आपने नहीं पढ़ा है, 10 तक आप area निकालते हो, उसका सिर्फ magnitude निकालते हो, जैसे area of rectangle length into breadth, मैं दी पूछूँँगा इस board का area कितना है, तो आप length और breadth measure करोगे, उनका multiplication करोगे, direction पूछेंगे, तो याद रखना कि area में naturally direction नहीं होती, direction का sense नहीं होता, पर हम उसे direction assign करते हैं, and assign direction to the area is normal drawn outward, याद रखना normal drawn outward, जैसे board का area उसकी direction क्या है, तो pen open करना और ultra pen उसके उपर ऐसे रख देंगे, यह उसकी direction हो जाएगी, तो याद रखें, direction assigned to an area is normal drawn outward, जैसे यह कोई area दिख रहा है आपको, इस area की यह direction है, normal drawn outward, 12th में आप पढ़ेंगे, कि इसको ds vector बोलेंगे, क्योंकि elementary area है, हाल फिलाल याद रखना कि area is a vector, and direction assigned to it is normal drawn outward, इतना याद रखना, क्यों इसे जवर जास्ती area को vector बनाया है, यह बाद में समझ में आएगा आपको, जब आप 12th में पहुंच जाएंगे, electrostatics में जब आप flux पढ़ रहे होंगे, तब यह समझ में आएगा, तो हाल फिलाल यह जो k आया है, यह क्या बता रहा है, कि area तो है 5, और उसकी direction है, z की positive direction में, क्योंकि हो सकता है कि यह कहां हो, यह हो xy plane में, parallelogram xy plane में है, यह जो surface दिख रही है, और उसकी direction यह है, normal drawn outwards, तो यह इस question का answer है, 5 units, अगला question करेंगे, if two vectors a and b, a cross b is 0, the vectors a cross b 0, तो a cross b कितना होता है, a cross b होता है, एक vector, c vector, और उसको लिख सकते हैं, a, b, sin theta magnitude में, और यह उस vector product की direction, तो यह उसकी definition है cross product की, अब a cross b कब 0 होगा, यदि a और b non 0 है, फिर भी cross product 0 है, इसका मतलब sin theta 0 है, और sin theta 0 कब होगा, जब theta होगा 0, मतलब angles, angle between the vectors is 0, vectors are parallel, sorry, parallel, और यह फिर pi, gradient में, यहना anti parallel, parallel या anti parallel vectors का cross product 0 होता है, and so option b is correct, अगला question, a cross b is equal to b cross, the angle between a and b is, क्या यह कभी बराबर होगा, नहीं होगा, याद रखना कि a dot b, यह b dot a के बराबर होता हमेशा, पर a cross b, a cross b, यह कभी भी b cross a के बराबर नहीं होगा, यह सिर्फ, यदि 0 है, जैसा यहाँ जबर जस्ती इसको 0 नहीं, equal, जबर जस्ती equal किया है तो यह तभी possible है, जब a cross b भी एक null vector हो, और b cross a भी एक null vector हो, मतलब 0 आये cross product, 0 vector आये, यह कभ possible है इन angles में से, तो यह possible है जब angle हो, पाई, मतलब vectors हो, anti-parallel, anti-parallel vectors हो, तो वैसे तो यह possible नहीं है, पर क्योंकि यहाँ not possible answer नहीं है, तो हमको पाई, इसे tick करना पड़ेगा, मतलब जब vectors, anti-parallel होंगे, तब चाहे आप a cross b करें या b cross a, आपको मिलेंगे दोनों अबार 0 vector या null vector, तो हाल फिलाल के लिए answer c है, और मान लो एक और option होता है, यह not possible, तो फिर हम preference इसको देते, e को, e को, हलाकि यहाँ नहीं बोलागी cross product जो है वो, 0 नहीं है, ऐसा तो नहीं बोला है, तो option c correct हो जाएगा, तो कहीं कहीं हमको ऐसे logics लगाने पढ़ते हैं, अब क्या बोल रहा है, the angle between the vectors a and b is theta, the value of triple product, triple product, यह है a vector, और इसका dot product ले रखा है, b cross a के साथ में, हमको क्या बताना है, value of this triple product, तो कैसे करेंगे solve, तो पहले मान लेते हैं कि a और b, तो एक property यहाँ काम आ रही, important, वो property पहले मैं आपको समझाता हूँ, वो property यह है कि जब भी आप a cross b लेते हैं, a cross b, तो आपको एक vector मिलता है, और property यह है कि यह जो cross product है, इन दोनों से वो perpendicular होता है, मतलब a perpendicular to c, बहुत important property है, also b perpendicular to c, a and b, जो multiplicants है, a and b में और may not be perpendicular, वो आपस में a और b perpendicular हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, पर जो cross product है, उन दोनों वेक्टर से वो perpendicular होता है, बहुत important property है, तो अब क्या बोलाएं, b cross a, तो पहले b और a draw करते हैं, मान लो, मान लो कि यह plane है, जिसमें a और b लाई कर रहे हैं, ठीक है, यह है, मान लो a vector, यह है a vector, और दूसरा है, यह है b vector, suppose, यह हो गया b vector, यह हो गया a vector, और आपने इसका cross product लिया, क्या लिया आपने b cross a, तो b cross a करेंगे, यह जो cross product आएगा, उसको आप c भी बोल सकते हैं, वो कहां आएगा, तो उसके लिए right hand screw rule लगाएंगे, वो भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, तो इस तरह का आएगा इनका cross product, b cross a, b cross a, अब property यह कहती है कि b cross a, a से भी perpendicular होगा, और b से भी perpendicular होगा, यह 3D में figure बना हुआ है, a perpendicular, b cross a, b perpendicular, b cross a, और हमें चाहिए dot product, किस का, इस vector का, और a का, तो clearly यह angle कितना है, 90, और dot product कितना होगा, उसमें आएगा, cost 90, cost 90 is 0 and so, option b is correct, इस property को हम use करेंगे, ray optics में, geometrical optics में, वहाँ इसकी जरुवत पढ़ती है, reflection, reflection वाली problems को solve करने के लिए, अगला question, a vector f1 is along cost of x-axis, if it's vector product with another vector f2 is 0, एक vector है f1, दूसरा एक और vector f2, और इनका vector product 0 है, then f2 could be, अब इनका vector product यह दी 0 है, इसका मतलब क्या है f1 और f2 का, या तो वो parallel हैं, या फिर वो anti-parallel हैं, f1 कहां काम कर रहा है, तो f1 काम कर रहा है, x की positive direction में, यहाँ show कर देते हैं उसको, यहाँ show कर देते हैं, यह है मानलो वो f1 vector, f1 vector यह है वो, x की positive direction में काम कर रहा है, और दूसरे किसी vector f2 के साथ, इसका vector product 0 है, इसका मतलब f2 कहा है, f2 या तो ऐसा है, या फिर वो ऐसा हो सकता, anti-parallel, ये f2 ऐसा होगा, parallel angle 0, या फिर वो ऐसा होगा, anti-parallel angle 180, तो वो कहां पर होगा, ऐसा पूछा हुआ है, क्या वो यहां होगा, y-axis के along, नहीं होगा, यहां तो नहीं हो सकता, ठीक है, यहां नहीं होगा, theta को क्या होना चाहिए, या तो 0 या 180 हो एक्स की नेगेटिव डिरेक्शन में होगा मतलब एंगल बिट्वीन देम इस पाई याने 180 डिग्री तो ऑप्शन डी करेक्ट हो गया नेक्स्ट क्वेशन क्या बोल रहे हैं अब बात हुई थी इसकी अभी बात हुई थी फिर से एक बार बात कर लेते हैं यह कोई क्यों ब्रस्कम क्यों भी उपी आप मान सकते हैं यह अ यह बी और रहाइट एंड्ट क्रोल रूल लगाएंगे तो जो वेक्टर प्रडक्ट है इनका A cross B करेंगे, तो वो कैसा आएगा ऊपर, वो आएगा ऊपर, यहाँ आएगा, A cross B, RHSR लगा कर, और यदि आप B cross A करेंगे, तो वो इधर आने लगेगा, यह, सॉरी, A cross B ऊपर आएगा, तो यह हो जाएगा, B cross A, मतलब इन दोनों के भी, जो एंगल होगा, वो होगा, 180 degree, या पाई, रेडियन, and so option B is correct, अगला question करेंगे, क्या बोला है, वोट इस दा एंगल बिट्रीन P plus Q, and P cross Q, P cross Q, अब फिर से एक plane बनाते हैं, और यह है P, यह है Q, P cross Q करोगे, P cross Q, तो वो कहां आएगा, वो आएगा इदर, इस इस P cross Q, P cross Q, RHSR से, और P plus Q कहां पर होगा, P plus Q का मतलब तो हुआ एडिशन, एडिशन यहां कहीं होगा, परल्लोग्राम लॉस है, और क्या यह एंगल 90 नहीं होगा, येस, P और Q सेम plane में, उनका resultant भी उसी plane में, और उस resultant का एंगल पूछा हुआ है, P cross Q से, याना answer is 90 degree, option B is correct, अगला question, क्या बोल रहे है, है A, 3I plus 4J है, B है 7I plus 24J, the vector having the same magnitude as B, and parallel to A is, तो पहले unit vector का concept समझ लेते हैं, जानते तो हीं आप unit vector क्या होता है, किसी vector को उसके modulus से divide करने पर उसी की direction का unit vector मिलता है, हमको दे रखा है vector A, vector B, यह vector A है, यह vector B है, हमको बताना है एक ऐसा vector, जिसका magnitude हो B के बराबर, और वो parallel हो A से, तो A की direction का पहले unit vector निकाल लेते हैं, कैसे आएगा, vector divided by its modulus, तो 3I plus 4J यह vector, और इसका modulus क्या होगा, 3 square 9, 4 square 16, 16 plus 9, 25, उसका root 5, तो यह आया unit vector, अब B का magnitude निकाल लेते हैं, वो कैसे आएगा, under root 7 square याने 49, plus 24 square मैं नहीं जानता है, वैसे 576 होता है मेरे काल से, yes, और यह 625 बनेगा, और इसलिए आजाएगा 25, और हमको कौन सा vector चाहिए, answer जो है हमारा, answer जो vector है, वो क्या है, B का magnitude हो, और direction हो A की, याने A की direction के unit vector का इसमें multiplication करने से answer मिलेगा, तो B का magnitude is 25, and unit vector along A is this, 3I plus 4J over 5, तो 5 से 5 बार कटके अंदर यह 5 है, है ना, 5 का अंदर multiply हुआ, तो 15I plus 20J will be the answer, 15I plus 20J, option D is correct, अगला question, the position vector of a particle is given है, the velocity of the particle is, ऐसा question हमने किया हुआ है, यह आप circular motion में पढ़ेंगे, ठीक है, यह R दिया हुआ है, position vector, हमको चाहिए velocity, तो पहले हम निकालते हैं, X direction की velocity, यह आगे आप पढ़ेंगे, यह होती है, D, यह क्या चीज़ है, यह X direction का position vector, आप इसको DX लिख सकते हैं, VX, DX upon dt होगा, याने आपको करना है, DDT of this, A cos omega t, तो यह हो जाएगा, A तो बाहर आएगा, और DDT cos omega t, omega minus sin omega t है, इसलिए ऐसा हो जाएगा, this is VX, X direction की velocity, similarly VY क्या होगा, DDT of this, तो यह हो जाएगा, A omega cos omega t, इसलिए net velocity कितनी हो जाएगा, अभी घबराएं नहीं, मानलो आपको नहीं आ रहा है समझ में, तो कोई बात नहीं, क्योंकि अभी आपको, वो सकता है, differentiation नहीं आता होगा, आने लगेगा, करना कैसे, क्या करना है, वो अभी समझना है, तो V कितना हो गया, तो यह हो गया, minus A omega sin omega t times i cap, क्यों लगा दिया i cap, क्योंकि X direction में velocity है, मतलब velocity का, total velocity का X component, और इसके साथ Y component, A omega cos omega t times j cap, तो यह आई आई आपके पास में velocity, और खुद वो position vector कितना था, वो तो given था आपको, A cos omega t i cap, plus, क्या लिखा हुआ है, A sin omega t j cap, ऐसा लिखा हुआ है, करना क्या है हमको, हमको बताना है कि इनमें कैसा relationship है, क्या यह दोनों parallel हैं, या perpendicular है, away from origin, या directed towards origin, etc, तो क्या करें, तो hit and trial करते हैं, इनका लेते हैं dot product, V dot r करके देखते हैं, आपको answer ही मिल जाएगा, V dot r आप जब करेंगे, तो इन दोनों का multiplication होगा, minus a square omega, a square omega sin omega t cos omega t, ऐसा आएगा न, sin omega t cos omega t, और फिर इन दोनों का multiplication आएगा, प्लस a square, फिर से omega, sin omega t, cos omega t, coefficients का multiplication, और clearly ये दोनों cancel cancel होगा, सब, सब मिलकर क्या होगा, जीरो, और dot product यदि जीरो है, मतलब V perpendicular r, मतलब velocity और r आपस में कैसे है, perpendicular and so option b is correct, यह आप पढ़ेंगे circular motion में, तब फिर ही आपको याद आना चाहिए कि क्या क्या हमने क्या कर रहे हैं हम, अगला question, torque of a force, या आप rotation में पढ़ोगे, जिस तरह आपने यह याद कर रखा है, कि work done होता है, f dot d, force vector dot displacement vector, इसी तरह से आगे के लिए याद रखो, कि tau vector equals to होता है, r cross f, और r cross f, कभी भी इसको f cross r नहीं लिख सकते, यहा मैं find out करना है बस, तो क्या करें, ऐसा बनाएं एक determinant, यहां लिखें, i, j, k, और अब मेरी बात पर बहुत ध्यान देना, साउधान रहना, r cross f लिखा हो, तो पहले r vector में, जो i, j, k के coefficients हैं, उनको second row में लिखेंगे, यानि 7, 3, और 1, यहां गलती हो सकती है, और उसके बात क्योंकि नाम हम पहले f का लेते हैं, तो हम यहां हो सकता है, लिखने, minus 3, 1, और 5, f के, i, j, k, coefficients, ऐसा नहीं करना है, basic अपनी definition पर आना है, और पहले देख लेना आख खोल कर कि पहले कौन है, i, j, k लिखकर, r, k, i, j, k, k, coefficients, second row में, और फिर इस तीसरी रो में, उसके f के coefficients, मतलब minus 3, 1, और 5, और practice में नहीं होगा, तो फिर यह minus भी नहीं लोगे, आप गलती से 3 ले लोगे, तो गड़बड हो सकती है, तो सावधान रहना पड़ेगा, आप शुरू करें, इनका cross product, तो जैसा मैं तरीका आपको बता चुका हूँ, पहले लेते है, i, इसको छोड़ो, इसको छोड़ो, इसका इसमें multiplication है, 15, फिर minus sign, फिर इसका, तो कितना आया, 14i, तो यह है 14i, वो minus 14i है, तो answer तो यहीं मिल गया है वैसे, option a correct होना चाहिए, देखते है, plus j लेंगे, जे लेंगे, तो इसे छोड़ेंगे, इसे छोड़ेंगे, पहले यह लेंगे, इसका इसमें याने minus 3, और फिर इसका इसमें, याने 35, minus sign के साथ, तो minus 38 हुआ, याने यह भी अभी verify हुआ, फिर k करेंगे, plus k cap, इसको छोड़ा, इसको छोड़ा, इसका multiplication, 7, minus, minus 9, नौर साथ होते हैं, 16, 16k, याने यह justify हो गया, option a is correct, तो मुझे आपको यह बतलाना है, कि आप इसको या r cross f, आगे भी आपको इसका advantage मिलेगा, आगे, अगला question, if a vector a is parallel to another vector b, then the resultant of vector a cross b will be, resultant of the vector a cross b, a और b parallel है, और a cross b करोगे, तो जीरो ही आएगा, parallel है, मतलब theta कितना है, जीरो, तो parallel vectors का cross product तो 0 होता है, option d correct हो गया, अगला question, p q r, r3 coplanar forces acting at a point and are in equilibrium, given p is 1.9318 kg weight, sin theta 1 is 0.9659, the value of r is, इसमें कुछ बात हैं मुझे आपको बतानी है, एक दो, वह आप ध्यान से सुन ले, एक तो आप ध्यान रखना कि equilibrium मतलब क्या होता है, मैं आपको short में बता रहा हूँ, जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, एक तो आप equilibrium पढ़ोगे, किस chapter में ICAC board वाले बच्चों ने 10th में भी पढ़ा हुआ है, CBSE वाले नहीं जानते हैं, अभी आप पढ़ोगे Newton's laws of motion में, equilibrium का मतलब यह होता है, net force का zero होना, जब किसी particle पर act करने वाले, सभी forces का vector addition zero होता है, तब उस particle को कहते हैं कि वो equilibrium में है, कौन से equilibrium में है, इसको कहते हैं, translatory equilibrium, क्योंकि एक और equilibrium होगा, वो rotational equilibrium होता है, उसकी बाद, बाद में होगी, तो translatory equilibrium में है, अब Newton's आप कहते हैं, कि force यदि zero है, तो acceleration भी zero होगा, और acceleration आप पढ़ोगे, rate of change of velocity, acceleration zero है, तो दो possibilities हैं, या तो V zero है, और या फिर V constant है, या मैच्स भी कहती है, कि constant का ddt zero होता है, zero का तो zero होता ही है, तो यही पढ़ा है, आपने, Newton's laws of motion में पढ़ा हुआ है, F zero है, net force zero है, acceleration zero है, या तो velocity zero है, या constant है, velocity यदी zero है, तो वो कहलाएगा, static equilibrium, याद रखना है, आगे काम आएगा, और यह कहलाता है, dynamic equilibrium, dynamic equilibrium, ठीक है, static और dynamic equilibrium, अब, जैसे यहाँ पर बोला हुआ है, कि यह तीन coplanar forces है, acting at a point, वो point कौन सा है, यह point है, हो सकता है, तीन रसियां हो, और यह हो not, जहां तीनों को बांधा गया हो, तो इस point की बात हो रही है, यह point equilibrium है, मतलब इस point पर act करने वाले, उस not पर act करने वाले, तीनों forces का vector addition zero है, और ऐसा जब होता है, तब हम use करते हैं, एक important theorem, और उसको कहते हैं, लामी स्थेरम, लामी स्थेरम, और इसी तरह की बात आप trigonometry में भी पढ़ते हो, ट्रैंगल्स वाले properties of triangles वाले chapter में, उसको कहते हैं, sign rule, मानलो आपको नहीं पता, तो भूल जाओ, यह है P, पहला force, पहला force लेना, और उसके सामने वाला opposite जो angle है, जैसे यहाँ theta 1 लिखा हुआ है, तो कोई भी force और उसके opposite angle का sign, यह ratio constant रहता है, मतलब next force यदि Q हो, और उसके सामने का angle भीटा हो, तो लिख देना sign भीटा, और तीसरा वाला R हो, नीचे लिख देना sign, गामा, मतलब यह ratio constant होता है, इसको कहते है, लामी स्थेरम, यह कब लगती है, जब तीन forces के influence में, कोई particle, या कोई point, या कोई knot, कैसी हो, equilibrium, net force 0, उससे इ यह बताना है, कि यह kg weight है, यह kg weight mass की unit नहीं है, बलकि यह unit है force की, kg और साथ में weight लिखा हुआ है, kg weight, इसको newton में बदलने के लिए, kwt को हटा कर g की जगे 9.8 डाल देंगे, तो वो newton में convert हो जाएगा, also sometimes forces measured in gram weight, तो यह cgs unit, यह ऐसा है unit, gram weight, kg weight, अब इसको solve करते हैं, हमको बताना है value of R, यह बतलाना है, तो पहले यह लेते हैं, P, P, P दे रखा है हमें, upon sin theta 1, और sin theta 1 भी दे रखा है, sin theta 1, यह लगारों में लामी स्थेरम, is equal to, यह लेना R, और इसके नीचे opposite angle का sign, यहने sign 150, तो देखने में डरावना question है, वैसे आसान है, बहुत, अब बस values ह तो डालनी है, P कितना होगा, P है ही दिया हुगा, 1.9318, और sin theta 1, यह जान बूच कर, यह value बनाई गई है, इसकी 5659, यह लिख दिया है, और sin 150 का होगा, cross multiplication, sin 150 होता है, half, तो हमको मिल गया R, और अब आप ध्यान से देखें, तो यदि इसका दुग ना कर दें, 0.9659 का double कर दोगे, तो यह आ जाएगा, मतलब सब कुछ कट कर, R कितना हो गया, 1, R कितना हो गया, 1, ठीक है, और 1 क्या, kg weight, क्योंकि P दे रखा था, kg weight में, तो R भी kg weight में होगा, option C is correct, तो यह इसका correct answer है, तो आपको आगे के लिए, यह लामी स्थेरम भी याद रखनी है, equilibrium का मतलब भी ध्यान में रखना है, ठीक है, यह आपको आगे काम आएगा, आगे बढ़ेंगे, तब next question करेंगे, यह question है, boat river problem, या river boat problem, relative motion की problem, तो इस तरह की problems, आप kinematics में करते हैं, पर vector algebra की exercises में भी यह problems दिखाई देती हैं, क्योंकि यह application है, vector algebra का, इसमें हम resolution, addition, subtraction के concepts use करते हैं, तो कौन-कौन सी problems हो सकती हैं, या तो होगी, river boat problem, river swimmer problem, या कभी-कभी होती है, rain and man problem, या फिर wind aeroplane problem, तो इस तरह की problems को हम vectors के concepts से solve करते हैं, तो यह problem हम करें, उसके पहले, जल्दी से recap करेंगे, relative motion, relative motion का मतलब क्या है, जल्दी से सुन लेते हैं, और फिर इस तरह के questions के लिए, कुछ general formula बना लेंगे हम, ताकि आप objective आने पर जल्दी से उसको solve करें, तो अभी आपको इसे detail में बहुत अच्छे से सुनना पड़ेगा, relative motion का मतलब क्या है, तो जब एक moving body की velocity, दूसरे moving body के relative बताई जाती है, तो उसको कहते हैं, relative velocity, और इस तरह से उसको, हम लिखते हैं, उसका notation ये है, और इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है, velocity of A with respect to B, A और B दो bodies हैं, और हम जानना चाहते हैं, velocity A की with respect to B, तो उसे लिखते हैं, VAB, और ये होता है, V A minus VB, सबसे पहले तो इस equation को लिखने की है, आपको practice करनी चाहिए, VAB is V A minus VB, और यदि आपको चाहिए VBA, मतलब velocity of B with respect to A, तो वो हो जाएगा VB minus V A, अब ये A और B जो लिखे हुए हैं, यहाँ पर हमने subscribe में केवल A लिखाए, या केवल B लिखाए, तो ये दो velocities हैं, ground के relative, जिनको कहते हैं absolute velocities, तो A और B दो bodies हैं, हो सकता है, river और swimmer की बात हो रही हो, तो V A सर्फ लिखा है, मतलब ये है, A की absolute velocity with respect to ground, और ये है B की absolute velocity, हमको चाहिए velocity A की relative to B, तो उसे लिखेंगे VA minus VB, और VBA चाहिए होगा, तो VB minus VA करेंगे, याने relative velocity vector subtraction से हम मालूम कर सकते हैं, और vector subtraction addition ही होता है, आप जानते हैं VA minus VB करना है, तो VA vector में minus VB vector को add कर देंगे, तो Vector addition subtraction का ही ये application है, पहले तो ये दिमाग में होना चाहिए, अब जो problems होती है, उसके लिए equations आपको लिखना आनी चाहिए, उसकी थोड़ी practice आपको करनी चाहिए, जैसे आप सुनेंगे river swimmer problem, पहली बार यदि आप कर रहे हैं, तो ये पूरी बात सुनें, और यदि आपको आता है question, तो आपको इसको discussion को skip कर सकते हैं, river swimmer problem, तो उसमें आप सुनेंगे velocity of swimmer with respect to river, velocity of swimmer with respect to river, ये दो moving bodies है, swimmer भी tear रहा है, और river भी बाहर रही है, हमको चाहिए velocity swimmer की with respect to river, इसको हम लिखेंगे vs vector minus vr vector, ऐसा लिखेंगे, इसी बात को आप इस तरह भी लिख सकते हैं, कई बार हमको इस equation की जरूरत होती है, vs is equal to, इसको यहीं रहने दिया, इसे transpose कर लिया, तो ये हो गया vsr plus vr, ऐसा भी आप लिख सकते हैं, velocity swimmer की with respect to ground, यह होगी velocity swimmer की with respect to river plus velocity of river, यहना vector addition करना, इन दो vectors का यह मिल जाएगा, तो river swimmer problem हो, तो यह equation दिमाग में आनी चाहिए, अब यदि कभी problem आती है, मानलो rain and man, यह भी बहुत पूछी जाती है, rain man problem, तो rain man problem होगी, तो फिर क्या लिखेंगे, velocity of rain with respect to man, इसको क्या लिखेंगे, आप velocity rain की, minus velocity man की, यह दोनों ground के relative हैं, और यह है rain की with respect to man, वो पूछते हैं ना कि, umbrella किस angle पर hold करना पड़ेगा, एक woman है, वो walk कर रही है, इस speed से, और rain इस speed से गिर रही है, तो उसे अपना umbrella किस direction में hold करना पड़ेगा, ऐसा question आता है, तो rain man problem होगी, तो यह equation बनानी हमको आ जानी चाहिए, इसी को हम लिख सकते हैं, इस तरह है, velocity of rain is equals to rain with respect to man, plus velocity of man, इतनी बाहर लिखो इसे, कि गलती ना हो, क्योंकि इनी equations के use से ही, यह सब इस तरह है कि problem solve होती है, ऐसा ही problem बनता एक और, वो है wind aeroplane, wind aeroplane problem, ठीक है, उसमें भी ऐसी ही equation आपको बनानी पड़ेगी, wind aeroplane problem होगी, तो velocity of wind with respect to aeroplane, यह से opposite भी आपको लिखना पड़ सकता है, वो भी आप लिख लेंगे, velocity of wind with respect to aeroplane is velocity of wind minus velocity of aeroplane, या velocity of wind is equal to velocity of wind with respect to aeroplane plus velocity of aeroplane, तो बगेर शरम किये हुए, इसको आपको लिखने के practice करना चाहिए, यह habit में होगा, तो काम बड़ा आसान हो जाएगा, ठीक है, तो यह question अभी हम solve करेंगे, पर उसके पहले थोड़ी से हम theory समझते हैं, किस वाले problem की, river, swimmer problem की, river, swimmer problem, आराम से आप इसको सुनना, आपको पता है, तो आप इसको skip कर सकते हो, skip कर सकते हैं, पर सुनना तो आपको पढ़ेगा, क्योंकि इस तरह की problems बहुत आती हैं, और similar type की problems भी बनाई जा सकते हैं, किनी भी दो moving bodies के बीच में इस तरह की problem frame की जा सकती है, तो हम बात कर रहे हैं, river, swimmer problem की, अब यहां पर हम एक river consider करते हैं, ठीक है, यह figure बनाया है मैंने, छोटा सा figure बनाएंगे, यह है river, और उसकी width है, मानलोड D, और यह है starting point, यहां से, इस bank से, यह river का आप क्या देख रहे हैं, top view, उसके आपको width दिखाई दे रहे हैं, उस river को ऊपर से देख रहे हैं, ठीक है, ऐसा diagram हमने बनाया है, यह मतलब उसका यह है top view, और यह starting point, यह starting point है, यहां से उस swimmer ने तैरना शुरू किया है, river flow इस direction में हो रहा है, तो हम अपना coordinate system इसके साथ attach कर देंगे, इस direction को हम suppose कर लेते हैं x-axis और इसको suppose कर लेते हैं y-axis, तो यह क्या बन जाएगा, यह बन जाएगा origin, यहां से इस point से उसने तैरना शुरू किया है, अब इस problem में आप जानते हैं, तीन velocities appear होंगी, आपको equation लिखना आती है, तो फटा-फटा आप equation लिखो, क्या लिखो गया आप, velocity of swimmer with respect to river is equal to velocity of swimmer minus velocity of river, ऐसे लिखो गया न, या फिर v s, v s velocity of swimmer equals to swimmer with respect to river plus velocity of river, इन तीनों को आप जानते हैं, तीनों vectors को, यह क्या है, velocity river की, तो river की velocity तो कहाँ पर होगी, वो यहाँ होगी, इस direction में, यह होगे river की velocity, क्यों कि river flow इधर हो रहा है, तो this is v r vector, चीक है, अब यह क्या है, तो यह है velocity swimmer की with respect to river, तो कई बार इसको लिखा रहता है, velocity in still water, velocity in किसकी swimmer की या boat की, velocity in still water, ऐसा यदि लिखा हो, तो समझ जाना है कि वो कौन सी velocity है, वो है velocity swimmer की with respect to river, क्योंकि still water आपने बोल दिया, तो यह तो zero हो गया, वी आर जीरो हो जाएगा, यह वी एसी, वी एसार के बराबर हो गया, तो यह है velocity of swimmer in still water, remember, important point है, नहीं तो इसमें बड़ा confusion होता है, तो यह है वी आर, और वी एसार हम सपोस कर लेते हैं, हम सपोस कर लेते हैं कि यह है वी एसार, यह कहीं भी हो सकता है, strokes जो लगा रहा है, river के relative, वो इधर जाता दीख रहा है, मतलब इस river में यह कोई दूसरी boat होगी, तो यह swimmer उसको इधर जाता हुआ दिखाई देगा, यह है swimmer with respect to river, अच्छे से सुन लेना, यह कहीं भी हो सकत है vector, हाल फिलाल उसको ऐसा मान लिया है हमने, और इस वाले bank से theta angle पर मान लिया है उसको, ठीक है, इस से theta angle पर है Vsr, ठीक है, तो यह है Vsr vector, यह है Vr vector, और इन दोनों का इधिया हम addition कर दें, तो हम को क्या मिलेगा, Vs vector, addition कैसे करोगे, तो यहां parallelogram आप complete करोगे, इस तरह का parallelogram complete करोगे, और यह जो diagonal होगा, यह diagonal ही represent करेगा किसे Vs vector को, Vs vector मतलब velocity swimmer की with respect to ground, जिस velocity से crossing या drifting होती है, वो है Vs, not by Vsr, cross या drift वो होगा Vs से, यह याद रखेंगे, ground की relative जो velocity उससे ही होता है, crossing या drifting, ठीक है, वो याद रखना, अब Vsr को हम resolve कर लेते हैं, इस vector equation को expand करता हूँ, मैं Ij की terms में लिखता हूँ, तो Vsr का इधर component क्या होगा, Vsr cos theta और x direction में तो i cap लगा देंगे, इस Vsr को मैं लिख रहा हूँ, Vsr को क्या लिख सकते हैं, इस से लिखेंगे हैं, Vsr, Vsr cos theta, cos theta और x direction का component है, तो इसमें लगा दिया हमने i cap, और Vsr का इधर वाला component क्या होगा, तो वह होगा, Vsr sin theta, j cap, और already वहां आ रहा है, Vr vector, और Vr तो x direction में है, इसको लिख लेते हैं, Vr times i cap, यह आपको मिला, Vs net velocity, मैं बार बार कह रहा हूँ, जो कुछ होगा drifting या crossing, वो होगा Vs से, अब आप ध्यान से इसे देखें, Vs, बस हमारा काम बहुत कुछ आसान हो गया, यह आई वालों को अलग लिख लें, तो यह हो गया, Vr plus Vsr cos theta times i cap, plus Vsr sin theta times j cap, बस यह equation बड़े काम की equation आ गई है हमारे पास, अब उसकी जो net velocity है, वो कितनी है, Vs, और उस Vs का यह क्या है, X component, यह है Y component, देखो यह है Vs, और इधर जो velocity हमें मिली है, Y direction में, net जो मिली है, वो यह है, Vsr sin theta, मतलब जो कुछ इधर होगा, वो इस velocity से होगा, Vsr sin theta से, हाना, और जो कुछ इधर होगा, वो इस velocity से होगा, तो along river flow क्या होगा, drift होगा, और perpendicular to river flow क्या होगा, crossing होगा, मतलब जब भी crossing की बात उठे, तो हमें यह वाली velocity consider करनी है, और जब भी drift की बात हो, तो हमें यह वाली velocity consider करनी है, बड़ा simple है, है ना, आगे आपको, आगे तक की लिए इसको याद रखना है, figure को अपने दिमाग में रखना है, इस equation को अपने दिमाग में रखना है, अब बात करते हैं, हम crossing की, crossing की बात करते हैं, और फिर drift की बात करेंगे, तो पहले बात कर रहा है हम crossing की, आप से पूछेंगे कि minimum time में cross करना है, या देखते हैं भी बहुत सारे questions बनते हैं, crossing, तो जब भी crossing सुनें, तो इस direction की velocity, अब मालो यहाँ है, ठीक है, यहाँ पर है, और cross करने का हमसे time पूछा हुआ है, time of crossing कर देते हैं, time of crossing, time of crossing, तो time of crossing पूछें, तो इस direction की velocity और यह वाला displacement लेंगे D, याना time of crossing will be displacement D upon velocity in y direction, which is Vsr sin theta, यह आगया time of crossing का general formula, ठीक है, अब यदि मैं आप से पूछता हूँ, minimum time of crossing, यह सब पूरी कहानी ध्यान से सुनना आप नहीं, तो understand answer निकलेंगे, है न, minimum time of crossing, minimum time, minimum time, तो इस equation पर ही ध्यान दो, D पर हमारा कोई control नहीं है, D तो width है उस river की, Vsr, उस swimmer की dumb, यानि stamina पर depend करेगा, वो swimmer बदल सकता है, तो क्या, theta, यह जो Vsr है, यह किसी भी direction में हो सकता, angle can be theta, theta can be 0, 90, और some obtuse angle, कुछ भी हो सकता है वो तो, हमें minimum time जब चाहिए है, तो sin theta को क्या होना पड़ेगा, sin theta को होना पड़ेगा maximum, और sin theta को यदि maximum होना है, तो कितना होना पड़ेगा, 1, और 1 वो कब होता है, जब theta होता है, 90, तो यदि कौन सी velocity, यह जो, यह 1 हो जाएगा, time minimum हो जाएगा, तो पहले minimum time होगा, कितना, कभी-कभी minimum time पूछ लेंगे, तो minimum time हो जाएगा, d upon vsr, ठीक है, और इस theta को कितना रखना पड़ेगा, 90, मतलब vsr को इस direction में रखना पड़ेगा, मतलब उस swimmer को इस तरह की कोशिश करना पड़ेगी, कौन सा vector इदर रखना पड़ होगा, vsr, इस direction में, किस angle पर? 90 degree पर, और इधर vr तो ही, इधर है vr, ठीक है, यह vsr और यह vr, बस क्या हो गया है यहां पर, vsr और vr, है ना, और resultant कहा आएगा, resultant आएगा इधर, मतलब यह होगा vs, ठीक है, इसमें कोई confusion मत रखना, बस हमको theta को क्या कर देना है, 90, इसको 90 करते ही से, theta को, यह maximum हो जाएगा, time minimum हो जाएगा, यानि यदि उसे minimum time में cross करना है, यह general formula है, यहर कहीं लगेगा, और जब पूछेगा minimum time, तो समझ में आ जाना चाहिए, याद आ जाना है, चाहिए कि theta को 90 रखना है, theta 90 रखेगा, मतलब vsr को, इस direction में रखेगा, तब time लग करकेगा, d upon vsr, ती condition, बहुत अच्छे से याद रखनी है, minimum time of crossing, यह question बहुत पूछते हैं, अब बात करते हैं, drift की, drift का मतलब क्या होता है, जब वो तैरेगा, जैसे इस direction में तैरेगा, है न, यह तो कोई general figure हमने बनाया था, तो देखो, आप यहाँ पहुचेगा न, रिलेटिव जो velocity उससे तै होगा, उसने यहाँ से तैरना शुरू किया, यह starting point है, यह उसका end point होगा, यहाँ पहुचेगा वो opposite bank पर, तब देखो, आगे इतना चल गया है न, वो, क्यों चला गया, क्योंकि वो दो काम कर रहा है, cross भी कर रहा है, और आगे भी जा रहा है, आ और minimum time यह है, D upon Vsr, ठीक है, और यह है उसकी drift की velocity, तो यदि आप से पूछेंगे drift कितना है, drift मतलब आगे कितना बढ़ गया, यह पूछेंगे, फिर minimum drift भी पूछते हैं, minimum drift, तो पहले drift निकालें, तो drift कितना होगा, तो forward direction की velocity, Vr plus Vsr cos theta, यह थेरी आपने दी, बहुत अच तो क्या होगा, तो questions बड़े आसानी से आप से बनेंगे, उसी से में वो formula derive हो जाएगा, जो आप चाहा रहे हैं, है ना, बिलकुल problem नहीं आएगा, ध्यान से यह आप सब कुछ बातें सुन रहे होंगे, ना केवल reverse swimmer, बलकि दूसरी problems भी आप से बन जाएंगे, क्योंकि वह आपको जल्दी से उसे solve करना होता है, देर नहीं करना है, यह diagram बहुत अच्छे से दिमाग में रखो, यह equation दिमाग में रखो, यह formula भी हो सकता है, direct formula ही याद आजाए और आप फटा-फट answer कर दें, यह भी हो सकता, अब यह है drift, तो drift के लिए forward direction की velocity और यह वाला time, यह वाला इधर और इधर, इधर वाली कौन सी है, यह है, और इधर वाली कौन सी है, यह है, तो यह forward direction की velocity हो गई, और यह crossing का general time हो गया, d upon vsr sin theta, अब यदि आप से बोले, minimum drift, minimum drift का मतलब क्या है एक तो, तो यह, जो swimmer है, यह चाहता है कि opposite bank पर, ठीक opposite point पर वो पहुँचे, यहाँ पहुचना चाहता है वो, देख रहे हैं, आप यहाँ पहुचना चाहता है, बोल रहा हूं मैं, यहाँ से तैरना शुरू करें और यहाँ पहुचना चाहता है, तो drift कितना हो जाएगा, zero, minimum drift d का zero होना, और d कब zero होगा, जब cos theta कितना होगा, cos theta कितना हो जाएगा, minus vr upon vsr, मतलब कोई obtuse angle, किसी obtuse angle पर उसको तैरना शुरू करना पड़ेगा, यह वाला जो diagram बनाया है, मैंने यह तो, यह इसका है, minimum time of crossing का, ठीक है न, इससे confused नहीं होना है, यहाँ आ गया हैं, drift के ल इनका product कर दिया, और जब बोलेगा, minimum drift, मतलब d का zero होना, और d zero होने के लिए, cos theta को, minus vr upon vsr होना चाहिए, ठीक है, और यहाँ से आपको समझ में आ रहा होगा, कि cos theta का value, one से minus one कुछ हो सकता है, यानि यह one से जादा तो कभी नहीं होना चाहिए, न, इसको, आप modulus ले ले ल vsr से जादा नहीं होना चाहिए, तो यह भी एक condition है, कि drift के minimum drift के लिए, velocity river की swimmer with respect to river से कम होनी चाहिए, तब ही फिर minimum drift होगा, just opposite point पर वो पहुँच पाएगा, तो यह आ गया, cos theta, मतलब किसी obtuse angle पर उसे जाना पड़ेगा, और इस से related diagram ऐसा बनेगा, यह फिर दिमाग में आपको रखना होगा, देखो, logic से भी आ जाएगा, यह मान लो है, vsr, swimmer की velocity with respect to river किसी obtuse angle पर, ठीक है, और यह है, velocity river की, यह उसका starting point है, और यह हो जाएगा, resultant, यह क्या है, river की velocity, यह क्या है, vsr, तो vsr plus vr, वो देख रहे हैं, आप vs और vs is direction में, और vs से ही, vs से ही ground के relative कुछ होता है, यहां से वो चलना शुरू करेगा, और यहां पहुँचेगा, vs से ही, हमको बताना होता है, कि cross कर रहे हैं, time कितना लगा, या drifting कितनी हुई, तो देखो, vs यहां पर है, मतलब, मतलब क्या ground के relative देखे जाने पर वो यू जाता दीखेगा, और यहां पहुचेगा, ठीक है, और river के relative देखोगे, तो इधर जाता दीखेगा, है न, vs, तो यह आपको याद रखना है, यह छोटी सी थेरी हुई, अब मैं उन questions पर आता हूँ, देखते हैं, हमसे बनते हैं क्या, क्या हमको याद आ जाएगा, क्या, याद आ जाएगा, क्या, जो कुछ अभी हमने समझा है वो, तो अब इस theory पर based questions करके देखते हैं, क्या with respect to water, या with respect to river, VBR vector का यह modulus है, 5, unit है उसकी kilometer per hour, it crosses a river of width, 1 kilometer, एक kilometer width है river की, along the shortest possible path, shortest possible path सुनते ही से याद आना चाहिए, minimum drift की बात हो रही है, shortest path कौन सा होगा, opposite bank के, किसी point पर वो पहुँच जाए, सामने वाले point पर, minimum drift की बात हो रही है, कि time दिया हुआ है, minutes में हमको पूछा है, velocity, river की, velocity of river flow कितना है, तो minimum drift या shortest possible path का, वो diagram आपको याद आ जाना चाहिए, यह y-axis, यह x-axis, इधर रखना है, उसे अपनी velocity boat को, यह है vb, यह है vb, opposite bank पर पहुचने के लिए, यहाँ से उसने चलना शुरू किया, और यहाँ आ गई वो boat, shortest path, follow करती हुई, खीक है, अब vbw कहां रखना पड़ेगा, तो obviously उसे, किसी obtuse angle पर रखना पड़ेगा, यह है vb, r, मतलब boat with respect to river vector, खीक है, और यह complete करो, parallelogram, तो यह हो जाएगा, river, तो यह standard type का diagram है, जब भी आप सुनते हैं, shortest possible बात, ऐसा diagram बना लेना, इसको इधर रखना vb को, खीक है, अब क्या-क्या दिया हुआ है, हमें, क्या पूचा है, य r vector का magnitude, वो पूचा है, और हमको time दे रखा है, cross करने का, तो cross होता है, वो इस velocity से, तो, t is equal to, क्या करेंगे, width of river, वो तो दे रखी है, 1 km, और यहां क्या आएगा, vb, यहां आएगा, vb, और यह time ही दे रखा है, कितना, time दे रखा है, हमको 15 minute, minute का यह r बना दिया, यह four times cancel होकर, क्या आगया, vb आगया हमारे पास, vb कितना आजाएगा, four, four क्या, km पर आर, मतलब, इस vb vector का, यह जो है, vb vector, इसका modulus मिल गया, आपको कितना, four, यह मिल गया, इस knowledge से, और इसका magnitude दे रखा था, कितना था, इसका magnitude था five, अब आब भूल जाओगी, अब आब relative, relative का problem कर रहे हो, सीवे, अब geometry लगाओ, इस triangle की तरफ ध्यान दो, इस triangle में आपको hypotenuse मालूम है, और यह मालूम है, यह right triangle है, यह right triangle है, यह पता है, और यह पता है, आपको base नहीं मालूम, यानि बस क्या करोगे, under root, five square, minus four square, 25, minus 16, root nine, root nine is three, three kilometer per hour, और यह आपका answer हो जाएगा, answer is three kilometer per hour, तो उस theory को आपको फिर से revise करना चाहिए, फिर यह objective type question है, पिछले कई सालों में कई बार पूछा गया है, यह या इस तरह का question, तो आपको वो एक minute के अंदर उसको ज़िदी solve करके बताना है, तो यह सब बहुत अच्छे से होनी चाहिए, तो आसानी से solve हो गया, यह था question number 42, क्या बोल रहा है, man crosses a three twenty meter wide river perpendicular to current in four minutes, तो question की language से समझ में आना चाहिए, फिर से यह minimum drift वाला सवाल है, a man crosses three twenty meter wide, three twenty meter width की एक river को चार मिनिट में river से perpendicular cross करता है, मतलब इधर हो गई swimmer की velocity, यह हो गया vs vector, ठीक है, इस velocity से चार मिनिट में 320 meter wide river को वो cross करता है, तो उस टाइम कितना लगेगा, टाइम है four minute, कितना displacement होगा, three twenty, यह meter में है, यह minute में है, और इसको divide करना पड़ेगा हमें इस से, vs, speed is equal to, यह velocity is displacement upon time, तो time को इधर और speed को इधर कर दिया है, तो vs आ जाएगा न, चार से cancel होकर कितना आ जाएगा यह, 80, और unit क्या होगा इसका 80, क्या निकाल रहे हैं आप यह, speed, meter per minute, क्या फाइनल आंसर भी आपसे meter per minute में ही पूछा हुगा है, क्या बोल रहे हैं आगे, if in still water, he can swim with a speed of five by three times that of current, तो पूरा करें इस diagram को, पूरा करें तो ऐसा करते हैं, यह हो जाएगी river की velocity और यह हो जाएगा velocity of swimmer with respect to river, यह एक vector, यह एक vector, और तीसरा vector यह, ऐसा होगा vector diagram आपका, और इसके बारे में बता रहा है वो, वी एस आर के बारे में, वी एस आर क्या बोल रहा है, वी एस आर कितना है, वो है five by three times that of the current flow, मतलब वी आर, तो five वी आर बाई three, यह relation दिया हुआ है, वी एस हमने निकाल लिया है, हमको वी आर बताना है, तो is this vr, yes, यहां भी vector triangle आप बना सकते हैं, इस तरह है का, vsr plus vr is vs, मतलब यह है vr, और आप भूल जाओ कि relative motion वगरे आप कर रहे हो, राइट triangle है यह, इस राइट triangle में pythagoras serum लगा दें, तो यह vr का magnitude कितना होगा, वो होगा, अंडर रूट, अंडर रूट, या वी आर स्क्वेर लिग दें उसे तो ज्यादा अच्छा होगा, आगे करना ही पड़ेगी हमें उसे squaring, कोई बात नहीं, तो vr is equals to अंडर रूट vr मतलब इसका square 25 vr square by 9 minus 80 square, ऐसा करना पड़ेगा, तो फिर से squaring करना ही पड़ी आखिर, कोई बात नहीं, तो क्या हो गया, यह vr square equals to 25 vr square upon 9 minus 80 square, ऐसा हुआ, और अब इसे solve करना है, तो 80 square LHS में ले गए, vr square को उधर ले जाते हैं, तो 25 minus 9 vr square उधर कर दिया है, ऐसा हो जाएगा, यह हुआ, 16 by 9 vr square equals to 80 square, तो vr square बराबर कितना, vr बराबर कितना हो जाएगा, तो cross multiply करके square root करना है, तो 80 square का root तो 80 हो गया, 9 का हो गया 3, और 16 का हो गया 4, और यह 4 से 20 बार cancel होकर, यह आ गया 60, और unit के आएगा, meter per minute, तो थोड़ा difficult लगता है, भी difficult topic पर इसकी अदि आप बहुत practice करेंगे, तो exam में भी जल्दी आप से correctly बन जाएगा, तो बहुत इसकी practice करनी चाहिए, इसके और भी videos मैंने upload कर रहे हैं, यूट्यूब पर, pen drive में भी आपके पास में होंगे, class में भी हम discuss करते ही है, थोड़ा इसी तरह का topic है, इसको कई बार revise करना चाहिए, जब तक यह दिमाग में अच्छे से बैठना जाए, अगला question, अभी अपना normal वो चालू हो गया, यह दो questions थे, relative motion के, अब क्या बोल रहे में three vectors a, b and c, satisfy the relation a dot b is zero, a dot b zero है, मतलब a perpendicular to b, चीक है, और a dot c is zero, a dot c is zero, इसका मतलब a और c भी आपस में कैसे है, perpendicular, यानि तीनों आपस में perpendicular है, a perpendicular to b, also a perpendicular to c, then the vector a is parallel to, इसको पहले draw कर लेते हैं, यह मानलो है a, अच्छे से imagine कर पाएं, इसलिए यह a, यह b, और यह c, हमको क्या बताना है, हमको बताना है, कि vector a किसके parallel है, तो यह आप b cross c लेंगे, तो इधर आएगा, b cross c, property से आप जानते है, b और c, जैसे यह y axis है और यह z axis है, तो b और c, किस plane में होंगे, y, z plane में, और इनका इधी cross product लोगे आप, आरेच असार लगाओगे, तो इधर आएगा उसका direction, याने option d correct हो जाएगा, option d is correct, b cross c, 44, next question करेंगे, क्या बोल रहा है, unit vector perpendicular to vector, a and b, both is, दो vectors है, a और b, और इन दोनों से, जो perpendicular vector होगा, उसकी direction का हमको चाहिए, unit vector, तो cross product ले ले लेते हैं, a और b का, a cross b, तो हमें एक ऐसा vector मिलेगा, जो a से भी, और b से भी perpendicular होगा, तो यहां लिखते हैं, i, j के, पहली रो में, a के, i, j और k के coefficients, मतलब, minus 3, minus 2, and minus 3, और b, 2, 4, 6, आगे इसको solve करें, तो मानलों वो है, c, इनका vector product, और c, a से भी perpendicular, b से भी perpendicular है, और इसी की direction का unit vector हमको चाहिए है, तो i cap, इसे छोड़ा, इसको छोड़ा, यह होगा, minus 12, फिर minus 12, तो यह plus 12 होगा, यहां आई की term तो खतम हो गई, फिर j लेंगे, इसको छोड़ देंगे, इसे छोड़ देंगे, minus 3 into 2, minus 6, यह minus formula का, चेहती 18, plus 18, यहां होगा, और अब k वाला, तो k इसे छोड़ दिया, इसे छोड़ दिया, यह होगा, minus 12, minus 12, और plus 4 हो जाएगा, तो पुल मिलाकर क्या आगया, यह तो खतम हो गया, आई वाला, यह कितना होगा, 12 j, 12 j, और यह होगा, minus 8 k, और हमको इस vector की direction का, unit vector बतलाना है, मतलब c cap बताना है, c cap मतलब vector, divided by its modulus, यह हम इसे c कह रहे हैं तो, तो बस c vector तो as it is, यहां आ जाएगा, 12 j, minus 8 k, और इसके modulus से divide करने ना, क्या आएगा, under root 12 square, मतलब 144, plus 8 square 64, कितना हुआ यह, 144 और 64, 144 और 64, तो यह हुआ 208, हमको चाहिए, under root 208, तो 50, यह 13 आ रहा है, है न, तो यदि मैं इसको ऐसा लिखूं, 13 into 4, तेरा चोक 52 होते हैं, और 52 into 4 करेंगे, तो 208 आ जाएगा, तो यह इसको लिख सकते हैं, 4 root 13, answer ने मुझे बताये कि root 13 का कुछ तो भी चक्कर है, तो यह हुआ 4 root 13, solve करने पर, इसको लिखा हमने 4 root 13, और उपर क्या है 12 j, minus 8 के, 12 से इसको, 4 से इसको divide कर दें, तो कितना हुआ यह, 4 तीया 12, और यह 2 बार, तो 3 j, minus 2 k, upon root 13, this will be the answer, 3 j, minus 2 k, upon root 13, and so option, a is correct, अगला question करेंगे, क्या बोल रहे हैं, vector p, दे रखा है, makes an angle from z axis equal to, तो आपने direction cosines पढ़े हुए होंगे, उस पर based यह question है, हमसे क्या पूछ रहे हैं, यह एक 3 dimensional vector है, और इसने z axis के साथ कितना angle बनाया, यह हमसे पूछा हुआ है, है ना, तो हम लेंगे cos gamma, मान लेते हैं कि इस vector के, यह जो z component है, यह z component है उसका, उसने z axis के साथ कितना angle बनाया है, यह पूछा गया है, तो 4 root 2 लेंगे यहाँ पर, क्या करते हैं, यहां लेंगे हम vector यदि वो r है, suppose, तो यहां लेंगे हम उसका x component और इधर modulus of r से divide कर देंगे, इसको कहते है, direction cosine, तो बस r, z करना है, यहाँ पर, x नहीं, z, तो कितना है वो, वो है 4 root 2, और नीचे इसका modulus चाहिए, कितना होगा modulus, तो under root, कितना 6 square, plus 4 root 2 square, मतलब 16 दूनी 32, plus 32, तूसरी बार, तीसरी बार भी वही आया है, तो 2 और 2, 4 और 6, 10, हसिल के 1, तीमतिया 9 और 1, 10, यह root 100 होकर यह होगया 10, यहाँ आएगा 10, 4 root 2 by 10, तो यह 2 से cancel करें, तो 2 root 2, 2 root 2 by 5, हम से actually gamma पूछा हुआ है, तो gamma कितना होगा, cos inverse 2 root 2 by 5, 2 root 2 by 5, cos inverse 2 root 2 by 5, and option C is करें, direction, cosines, आपको देख लेने चाहिए, आगे बढ़ते हैं, which of the following is a unit vector, unit vector क्या होता है, जिसका modulus 1 हो, तो साफत तोर पर यह है वो, क्योंकि इसका coefficient है cos theta, इसका है sin theta, sin square theta plus cos square theta 1 होता है, दोनों के क्या करेंगे, coefficients लेंगे, उनकी squaring करके, और root लेंगे, 1 यदि आ गया, इसका मतलब क्या हो गया है, कि modulus उसका 1 है, magnitude 1 है, यही unit vector है, यह आएगा root 1, that is 1, and so option B is correct, अगली problem करेंगे, क्या है if two vectors, 2i plus 3j plus k, and minus 4i minus 6j plus lambda k cap are parallel to each other, then the value of lambda is, तो इनका cross product 0 होगा, सिधी बात यह है, cross product 0 होगा, और cross product 0 है, और यह vectors यदि parallel हैं, तो i का जो coefficient पहले vector में है, upon i का coefficient दूसरे vector में, कहने का मतलब यह है, कि i k, j k, और k के coefficients, will bear a constant ratio, कहने का मतलब यह है, सीधे आप ऐसे कर सकते हो, 2, i का coefficient इसमें 2, उसमें minus 4, equals to, यहाँ 3, वहाँ minus 6, और third वाले में, 1 upon lambda, ठीक है न, तो इस तरह से आप वो lambda find out कर सकते हो, किसी से भी निकालने, कितना आ रहा है, minus half, यह भी minus half, तो lambda is minus 2, तो यहाँ पर answer अभी हाल फिलाल हमें 2 कहना पड़ेगा, और वैसे इसका answer है minus 2, क्योंकि इसमें minus 2 दिया नहीं है, ठीक है, तो lambda की value minus 2 होगी है, नोट 2, हाल फिलाल इसी को answer मान कर आगे बढ़ते हैं, पर यह बात आपको ध्यान रखनी है, actually, solving के लिए नहीं, मैंने आपको इसके लिए यह बताया है, कैसे चेक करेंगे, कि वो vectors parallel हैं कि नहीं, cross product zero होना चाहिए, या फिर, in other words, I, J और K के coefficients, constant ratio में होते हैं, ऐसा भी बोल सकते हैं, आगे बढ़ेंगे, next question है, दो vectors दिये हैं, two dimensional, condition that they are perpendicular to each other as, तो इसमें क्या होता है, जब आप वैसे तो dot product लेके, उसको आप zero कर लेते हो, क्या लिखते हो आप, a1, a2, plus b1, b2, equals zero, dot product लिया है आपने, पर इस तरह से उसको बताना है, तो कैसे बताओगे आप, a1, a2, equals to, minus b1, b2, ऐसे लिखोगे, और फिर, a1 के नीचे लाकर रखेंगे, b1, और a2 को उधर ले जाएंगे, rhs में, तो minus b2, upon, क्या हो जाएगा, a2, a1, a2, equals to, minus b1, b2, ऐसा भी आप याद रख सकते हो, या ऐसा, या dot product पे जाके, उसको zero कर ले न, और ये condition, कभी-कभी बड़े काम में आ जाती है, perpendicularity, check की जा सकती है, i, j, और k, के coefficients से, तो, ये इसका answer है, हल फिलाल, a1 by b1, equals to, minus b2 upon, a2, a2, तो यहां correction होना है, ठीक है, आपको बताना भूल गया, यहां correction है, a2 है, यहां, option a is correct, ति दोनों questions, ये वाला और इसका पिछला वाला, बना आपको वो conditions बताने के लिए, solve किया है, वो conditions आपको याद रखनी है, अब उसी पर बेस फिर से question आ गया, the value of x and y for which vectors a and b may be parallel, may, may parallel are, अगला question करेंगे, क्या बोल रहा है, the value of x and y for which vectors a and b, may be parallel, may be parallel are, तो अभी बात की थी हमने, a और b दो vectors दी हैं, आपको करना क्या है, आपको coefficients को का ratio देख लेना है, 6, उदर वो 5, तो 6 by 5 equals to x upon 6 equals to minus 2 upon minus y, ऐसे लिखके, और फिर x और y के लिए इसको solve कर देना है, इसे equate करेंगे, तो x कितना होगा, 36 by 5, तो यह 36 by 5 यहाँ दिख रहा, positive sign के साथ, और इसको इसके साथ compare करेंगे, तो y चाहिए हमें तो, y चाहिए, यह minus minus तो adjust हो गया, y equals to हो जाएगा, 10 by 6, 10 by 6, that is 5 by 3, यह दोनों values, x कितना निकला था, 36 by 5, y आया है 5 by 3, और यह दोनों values, यहाँ दिखाई दे रही है, option b is correct, तो यह तीनों जो questions थे, इन तीनों questions में आपको, वो condition याद रखनी है, है ना, I, J, R, K के कोईफिशेंट्स का, ratio constant होता है, यदि वो vectors parallel है, dot product होगा, तो वो भी condition अभी आपने देखी ही थी, आपको देखी है, कि वो भी आपको, रखनी है, अपको बदकुर आपको, बदको भी आपको, है जापको,